हेलो एवरीवन, मैं राहुल सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं Step Up Academy में। और आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं क्लास 9th का हिस्ट्री का fourth chapter forest society and colonialism. बहुत ही अच्छा और बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है और इसको हम एग्जाम के लिए बहुत जल्दी और बहुत अच्छे से कवर करने की कोशिश करेंगे। इस चैप्टर में हमें tribals के बारे में और उनकी लाइफ पर क्या इम्पैक्ट हुआ Colonialism का, उसके बारे में डिटेल में समझना है कि कैसे कॉलोनाइजेशन के कारण बहुत ज़्यादा परेशानियां इन लोगों को झेलनी पड़ी। और ये सिर्फ हम India की बात नहीं करेंगे, हम India के अलावा कुछ अदर कंट्रीज़ में भी कुछ tribes के बारे में डिस्कस करेंगे और फिर इन प्रॉब्लम्स से बचने के लिए इन ट्राइबल कम्युनिटी के लोगों ने क्या किया, कैसे रिबेलियंस हुई, उनमें से कुछ रिबेलियंस के बारे में भी हम यहाँ पर पढ़ेंगे, ठीक है। लेकिन सबसे पहले हम फॉरेस्ट की इंपॉर्टेंस समझते हैं। हमारे दिमाग में फॉरेस्ट के कुछ ही यूज़ रहते हैं। जब भी हम बात करते हैं ना फॉरेस्ट का क्या यूज़ है, तो ज़्यादातर अभी वही फर्स्ट सेकंड थर्ड क्लास में जो हम आंसर करते थे अभी भी वही करते हैं, भाई हमें ऑक्सीजन मिलती है, है ना। लेकिन ऐसा नहीं है कि फॉरेस्ट हमें सिर्फ ऑक्सीजन प्रोवाइड करा रहे हों। फॉरेस्ट जो हैं हमें ऑक्सीजन के अलावा भी बहुत सारी चीज़ें प्रोवाइड कराते हैं, लेकिन हम कभी उसके बारे में सोचते नहीं हैं। तो आज हम ज़रा देखते हैं कि हमें फॉरेस्ट से क्या-क्या चीज़ें मिलती हैं और ये सब हम अपने आसपास देखकर ही समझ सकते हैं। यदि हम अपने घर और स्कूल के आसपास देखें तो हम सबसे पहली चीज़ जिस पर हमारी नज़र जाती है वह है हमारी बुक्स, यानी कि जो पेपर उसमें है वो हमें कैसे मिलता है? फॉरेस्ट से, क्योंकि वुड को ही प्रोसेस करके पेपर बनाया जाता है। जिस टेबल पर बैठ के हम पढ़ते हैं वो टेबल है ना, घर के जो डोर्स हैं, विंडोज़ हैं, ये सब। इसके अलावा कलर करने के लिए जो डाई मिलती है वो डाई भी हमें कहाँ से मिल रही है? फॉरेस्ट से। Spices, cellophane wrapper of our जो, अवर टॉफी, टॉफी में जो रैपर होता है ऊपर, उसका जो सेलोपेन रैपर है वो भी फॉरेस्ट प्रोडक्ट है। तेंदू लीव्स, तेंदू लीव्स का यूज़ भी हम कई तरीक़ों से करते हैं, जैसे कि सबसे ज़्यादा यूज़ इसका होता है बीड़ी बनाने में। अपने आसपास हम कई लोगों को देखते हैं ना बीड़ी फूकते हुए, वो तेंदू लीव्स जो है ना वो कहाँ से आ रही हैं? फॉरेस्ट से आ रही हैं। इसके अलावा हनी, कॉफ़ी, टी, रबर, ये सब चीज़ें फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स ही हैं, ठीक है। और भी कई सारी चीज़ें हैं, यहाँ तो अभी लिस्ट चालू हुई है। हम यदि और चीज़ों की बात करें तो जो हमारी चॉकलेट में ऑयल होता है वो ऑयल होता है साल सीड्स का, जो हमें फॉरेस्ट से मिलता है। टेनिन, जो कि जो हमारी स्किन होती है, स्किन, एनिमल स्किन को प्रोसेस करके उसको लेदर में कन्वर्ट करना होता है, उसके लिए टेनिन की ज़रूरत होती है, ये भी हमें फॉरेस्ट से मिलता है। कई सारे टाइप की हर्ब्स, रूट्स, ठीक है। इसके अलावा बैम्बू, बैम्बू कई तरीक़ों से यूज़ किया जाता है, जैसे कि टोकरियाँ बनाने के लिए, बास्केट्स जिन्हें हम कहते हैं ना, तो bamboo, wood, grasses, charcoal, packaging material, बहुत सारे पैकेजिंग मटेरियल होते हैं, fruits, flowers, animals, birds and कई सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें फॉरेस्ट से मिलती हैं, लेकिन कभी हम इसके बारे में सोचते नहीं हैं ठीक से। अब ये फॉरेस्ट की यदि हम बात करें तो हम कुछ फॉरेस्ट में देखते हैं बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी होती है, जैसे कि Amazon forest and Western Ghats in, in, in India, ठीक है। अमेजॉन फॉरेस्ट तो कहाँ पर आते हैं? लैटिन अमेरिका में, ठीक, लेकिन वेस्टर्न घाट्स जो हैं वो India में हैं। अब फॉरेस्ट अच्छा कौन सा कहलाता है ये डिपेंड करता है कि कौन उसको देख रहा है। फॉर एग्जाम्पल tribals की बात करें तो tribals के लिए अच्छा फॉरेस्ट क्या होता है? जो उनकी सारी नीड्स फुलफिल कर सके। और गवर्नमेंट के लिए अच्छा फॉरेस्ट कौन होता है? जो उनकी नीड्स, यानी कि उनके लिए जो, अ, शिप्स, शिप बिल्डिंग वगैरह के लिए या बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन के लिए जो बैम्बू, जो वुड चाहिए, यानी कि जिसको हम कहते हैं क्या कि जो लॉग्स होते हैं बड़े-बड़े, वो प्रोवाइड करा सके, इस तरीके के इनके लिए होते हैं अच्छे, है ना। लेकिन हम देखते हैं कि ये जो अमेज़न फॉरेस्ट हैं और वेस्टर्न घाट्स में जो फॉरेस्ट हैं, इसमें लगभग 500 टाइप के प्लांट्स मिलते हैं, है ना। ये बहुत बड़ा नंबर होता है कि एक फॉरेस्ट में इतनी सारी वैरायटी मिल जाए, है ना। तो इतने डिफरेंट टाइप के क्रॉप्स अपन को एम एस, सॉरी, इतने डिफरेंट टाइप के ट्रीज हमको अमेज़न फॉरेस्ट और वेस्टर्न घाट्स में मिलते हैं, ठीक। अब लेकिन हम ये देख रहे हैं कि धीरे-धीरे ये जो फॉरेस्ट हैं ये डिसअपियर हो रहे हैं। कई लोगों ने देखा होगा कि पहले उनके घरों के आसपास, शहर में उसके आसपास कहीं ना कहीं फॉरेस्ट एक एरिया हुआ करता था, है ना। जैसे मैं अपने गांव की बात करूं तो हमारे पेरेंट्स जो हैं वो बताते हैं कि हमारे गांव में एक डेंस फॉरेस्ट हुआ करता था, लेकिन आज वो फॉरेस्ट बचा ही नहीं है। हम अपने गांव जाते हैं तो हम देखते हैं कि वहां पर फॉरेस्ट है ही नहीं, वहां पर कटीली झाड़ियां बची हैं बस, वो भी अभी डेवलप हुई हैं, कुछ समय पहले तक तो वो कटीली झाड़ियां भी नहीं बची हुई थी। तो क्वेश्चन ये आता है कि ये फॉरेस्ट डिसअपियर क्यों हो रहे हैं, इसके बारे में हमको इस चैप्टर में पढ़ना है। क्या रीजंस हैं जिसके कारण फॉरेस्ट डिसअपियर हो रहे हैं। इसका एक बहुत बड़ा रीजन है कि जो बड़े एनिमल्स होते हैं जिनसे लोग डरते हैं उनका खत्म हो जाना, है ना। तो उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। लेकिन कितना ज़्यादा फॉरेस्ट डिसअपियर हुआ है पहले उसके बारे में समझ लेते हैं कि कितना सारा फॉरेस्ट खत्म हो गया। यदि हम लगभग 300 साल की बात करें, 1700 से 1995, है ना, 5 साल कम रहेगा, नहीं तो 300 साल पूरे हो जाते। इस 300 साल के समय में 13.9 million square kilometre forest area reduce हो गया, जो world के टोटल जियोग्राफिकल एरिया का 9.3% था। यदि इसको हम कंपेयर करना चाहें तो कि कितना ज़्यादा खत्म हुआ है, तो हम इसको ना India से कंपेयर करते हैं। यदि हम India के एरिया की बात करें तो India का एरिया कितना है, 3.28 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर ये India का एरिया है और ये world के टोटल जियोग्राफिकल एरिया का two point two point four percent है। यदि इससे कंपेयर करें तो ये लगभग आप देखोगे कि थ्री फोर टाइम्स लगभग हो गया, है ना, कि India का जो टोटल एरिया है उसका चार गुना, यानी India जैसी चार कंट्रीज, India जितनी बड़ी बड़ी चार कंट्रीज का जितना एरिया होता उतना एरिया Forest का खत्म हो गया। छोटा मोटा डिक्लाइन नहीं है ये, बहुत बड़ा डिक्लाइन है। इतना सारा Forest हमने खत्म कर दिया। क्यों खत्म कर दिया, क्या मेन रीजंस हैं? मेन रीजन है इंडस्ट्रियल यूज के लिए हमने ये Forest खत्म किया, कल्टीवेशन के लिए हमने ये Forest खत्म किया, पैस्चर के लिए लोगों ने ये Forest खत्म किया और फ्यूल वुड के लिए लोगों ने ये Forest खत्म किया। आप सोचो कितनी ज्यादा रिक्वायरमेंट थी लोगों की कि इतना सारा Forest एरिया खत्म कर दिया 300 साल में, है ना। अब ये Deforestation होता क्या है और India में ये Deforestation कैसे हुआ, जरा हम इस पर फोकस करते हैं, ठीक है। Deforestation की तो बिल्कुल सिंपल डेफिनेशन है, डिसअपियरिंग ऑफ Forest, है ना, वो क्या कहलाता है, Deforestation। Disappearance of forest is known as deforestation, ठीक है। याद रखिएगा, Forest में और जो हमारे सिटीज में जो मिसलेनियस ट्री ग्रूव्स होते हैं उसमें अंतर होता है। सिटीज के आसपास या कहीं पर भी हम छोटा मोटा सा एक झुंड देख लें ना पेड़ों का, तो इसका मतलब ये नहीं कि वो Forest है। Forest की एक डेफिनेशन अलग होती है, जहां पर डेंस एरिया हो, बहुत बड़ा और डेंस एरिया जो ट्रीज ने कवर कर रखा हो वो Forest कहलाता है। जहां वाइल्ड लाइफ भी हो साथ में वो Forest कहलाता है, है ना। तो disappearance of forest is known as deforestation, ठीक है। और ये कोई रीसेंट प्रॉब्लम नहीं है, ये बहुत लंबे समय से चली आ रही है। यदि हम इसकी शुरुआत की बात करें ना, तो बहुत पहले से ही, जब से हम इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में पढ़ते हैं कि वहाँ पर लोग इंडस वैली और उसके आसपास रहा करते थे, लेकिन फिर धीरे धीरे वहाँ से गंगा प्लेन्स में शिफ्ट हुए जहाँ बहुत डेंस Forest हुआ करता था। लेकिन फिर जब पॉपुलेशन बढ़ी और लोग गंगा प्लेन्स में शिफ्ट हुए तो उन्होंने गंगा प्लेन्स में जो डेंस Forest थे उनको क्लियर किया और वहाँ सेटल हो गए। तो ये जो कोई प्रॉब्लम जो है ना, ये कोई नई प्रॉब्लम नहीं है, रिसेंट प्रॉब्लम नहीं है, ये ये बहुत पुरानी प्रॉब्लम है, कई सेंचुरीज से हम ये प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। लेकिन जैसे ही world में कॉलोनाइजेशन स्टार्ट हुआ, कॉलोनाइजेशन जैसे ही स्टार्ट हुआ, तो ये जो प्रॉब्लम है, किस चीज़ की प्रॉब्लम, Deforestation की जो प्रॉब्लम है, है ना, ये जो Deforestation की प्रॉब्लम जो थी वो बहुत सिस्टमैटिक हो गई। मतलब बहुत सिस्टमैटिक तरीके से Deforestation किया जा रहा था और एक्सटेंसिव लेवल पर। पहले इतना ज़्यादा लेवल पर Deforestation नहीं होता था जितना colonial रूल के अंडर होने लगा।
ठीक है, तो अब हमें क्या समझना है, causes of deforestation in India. Deforestation क्या होता है और ये रीसेंट प्रॉब्लम नहीं है, ये समझ में आ गया। और एक और चीज समझ में आ गई कि colonial रूल जब स्टार्ट हुआ तब से ये Deforestation और सिस्टमैटिक और, और ज्यादा एक्सटेंसिव लेवल पर होने लगा। ठीक, तो सबसे पहला हम इसका रीजन देखते हैं क्या था, लैंड टू बी इंप्रूव्ड, यानी कि कल्टीवेशन। ठीक है, हम यहां बात कर रहे हैं कल्टीवेशन की, कि कल्टीवेशन एक्सपैंड कर रहे हैं और उसके कारण Deforestation किया जा रहा है। इसको समझाने के लिए हम कुछ डेटा लेते हैं कि 1600 में India का जो टोटल एरिया है उसका वन सिक्स्थ, वन सिक्स्थ यानी कितना हो गया 16.66%। India के टोटल एरिया का वन सिक्स्थ एरिया जो है वो कल्टीवेशन के लिए यूज होता था। लेकिन यदि हम अभी की बात करें तो India का लगभग हाफ, हाफ यानी कि कितना हो गया, लगभग 50% एरिया जो है वो कल्टीवेशन के लिए यूज किया जा रहा है। और इसका मेन रीजन क्या है, पॉपुलेशन। पॉपुलेशन बढ़ रही है, कई सेंचुरीज से बढ़ती चली जा रही है, जिसके कारण फूड की डिमांड बढ़ रही है। फूड की डिमांड बढ़ रही है तो प्रोडक्शन बढ़ाने का सबसे अच्छा तरीका क्या है, ज्यादा से ज्यादा एरिया में कल्टीवेशन करो, एरिया एक्सपैंड करो। तो पॉपुलेशन बढ़ी, पॉपुलेशन बढ़ने के कारण डिमांड बढ़ी, और डिमांड बढ़ने के कारण जब हम प्रोडक्शन कर रहे हैं तो फॉरेस्ट क्लियर करके वहां पर कल्टीवेशन किया जा रहा था। ठीक है, तो बाउंड्रीज ऑफ कल्टीवेशन जो है वो एक्सपैंड हो रही थी। ठीक, क्लियर है ये चीज। तो अब ये तो बात हो गई India के, जब हम बात कर रहे हैं कि जब colonial रूल नहीं था तब की। लेकिन जब colonial रूल स्टार्ट हुआ तो colonial रूल के टाइम पर भी बहुत सारे वैरायटी ऑफ रीजंस हैं जिसके कारण ये जो कल्टीवेशन है ना ये और एक्सपैंड हो रहा था। कल्टीवेशन में ही हम देख रहे हैं कि colonial रूल का क्या इंपैक्ट हुआ कि जो ब्रिटिशर्स थे इनके यहाँ इंडस्ट्रीज भी डेवलप हो रही थी और पॉपुलेशन भी बढ़ रही थी। ब्रिटिशर्स ने इसीलिए क्या किया, दो टाइप की क्रॉप्स का प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए मोटिवेट किया लोगों को, एक रॉ मटेरियल और दूसरा फूड ग्रेन्स, है ना। तो जो कमर्शियल क्रॉप्स कहलाती थी ये जिनकी डिमांड बहुत ज्यादा थी, जैसे कि जूट, शुगर, वीट, कॉटन, ये क्या है, कमर्शियल क्रॉप्स हैं और इनकी जो डिमांड है ये बहुत ज्यादा बढ़ गई थी। क्यों बढ़ गई थी? क्योंकि यहाँ पर भी पॉपुलेशन बढ़ रही थी और इंडस्ट्रीज डेवलप हो रही थी, है ना। तो नाइनटीन्थ सेंचुरी में हम देख रहे हैं कि इनकी डिमांड बढ़ गई है। किस चीज की डिमांड बढ़ गई है? फूड ग्रेन्स की डिमांड बढ़ गई है क्योंकि अर्बन पॉपुलेशन बढ़ गई है, एंड रॉ मटेरियल की डिमांड बढ़ गई है क्योंकि इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन भी बढ़ गया है।
तो ड्यूरिंग ब्रिटिश रूल बहुत तेजी से कल्टीवेशन एक्सपेंड हो रहा था। उसका एक रीजन क्या है? पॉपुलेशन बढ़ना, फूड की डिमांड बढ़ना, इंडस्ट्रीज का डेवलप होना और रॉ मटेरियल की डिमांड बढ़ना। ठीक है, एक और रीजन है जिसके कारण फॉरेस्ट हम देखते हैं कि ब्रिटिश रूल के टाइम पर कल्टीवेशन एक्सपैंड हो रहा था। क्यों एक्सपैंड हो रहा था कल्टीवेशन भाई, क्या रीजन था? सेकेंड रीजन ये था कि टैक्स नहीं मिल रहा उनको फॉरेस्ट से, है ना। तो इन लोगों को क्या लगता था कि ये फॉरेस्ट कैसा है, अनप्रोडक्टिव है। यदि उस पर कल्टीवेशन किया जाए तो वो प्रोडक्टिव हो जाएगा, जब फॉरेस्ट है तो वो क्या है, वाइल्डरनेस है, उससे कोई टैक्स नहीं मिल रहा। और ये कह रहे हैं ये जो वाइल्डरनेस है it had to be brought under cultivation, ताकि क्या हो, इससे दो चीजों का फायदा होगा, एक तो एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स भी मिल जाएँगे और रेवेन्यू भी मिल जाएगा। इसीलिए इनकम बढ़ाने के लिए गवर्नमेंट अपनी इनकम बढ़ाना चाहती है और इसीलिए ये कल्टीवेशन को एक्सपैंड करना चाहते हैं। और हुआ भी ऐसा ही, 1880 से 1920 के बीच में कल्टीवेशन जो है वो बढ़ा। कितना बढ़ गया? 6.7 मिलियन हेक्टेयर्स में कल्टीवेशन और होने लगा। मतलब फॉरेस्ट एरिया क्लियर किया गया और उसको कल्टीवेटेड लैंड में कन्वर्ट कर दिया गया। तो ये तो एक, एक हमने देखा रीजन कि कल्टीवेशन के कारण फॉरेस्ट जो है वो रिड्यूस हो रहे हैं। ठीक है, ये एक रीजन देखा हमने कल्टीवेशन, उसमें हमने तीन पॉइंट्स पढ़े। एक पॉइंट हमने कौन सा पढ़ा कि India की पॉपुलेशन बढ़ रही थी, जिसके कारण हमको डिमांड फुलफिल करने के लिए एक्सपेंशन करना पड़ रहा है कल्टीवेशन का। दूसरा रीजन हमने क्या देखा उसी में colonial रूल में फर्स्ट, कि कॉलोनियल कंट्रीज जो थी, कॉलोनाइजर्स जो थे, वहाँ पर पॉपुलेशन बढ़ रही है और इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा है। तो पॉपुलेशन के कारण फूड की डिमांड बढ़ रही है और इंडस्ट्रियलाइजेशन के कारण रॉ मटेरियल की, और वो चीज़ों का प्रोडक्शन उन कंट्रीज में नहीं होता। तो जिन जिन कंट्रीज को उन्होंने अपनी कॉलोनी बनाया वहाँ पर रॉ मटेरियल और फूड ग्रेन प्रोड्यूस करके वो यूरोप एक्सपोर्ट कर रहे थे। और तीसरा कि यदि हम फॉरेस्ट को फॉरेस्ट रहने देंगे तो उससे सरकार को कोई टैक्स नहीं मिलना और ना ही कोई प्रोडक्ट्स मिलने हैं। तो वो चाहते हैं कि कल्टिवेटेड एरिया में कन्वर्ट हो जाए तो उससे उनको टैक्स भी मिलेगा और एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स भी मिल जाएँगे। ठीक है, अब नेक्स्ट जाते हैं अपन सेकंड पॉइंट पे जाते हैं कि और क्या रीजंस थे <coughs> जिनके कारण फॉरेस्ट रिड्यूस हो रहा था। तो उसमें एक आ जाता है रेलवे स्लीपर्स। ठीक है, रेलवे स्लीपर्स के अलावा एक और रीजन था शिप्स। ये जो फॉरेस्ट डिसअपियर हो रहे थे इसका मेन रीजन क्या था? शिप्स एंड रेलवे स्लीपर्स। ठीक है, सबसे पहले हम देखते हैं कि ये जो बनते थे ना, ये काय से बनते थे? ओक ट्री। ओक ट्री के जो फॉरेस्ट होते थे उससे इनको टिम्बर मिलता था, जिससे ये शिप्स बनाते थे और रेलवे Sleepers बनाते थे, ठीक है। लेकिन इंग्लैंड में ये जो रेलवे Sleepers के लिए जो ये टिम्बर देने वाले Forest थे, ये डिसअपियर होने लगे थे अर्ली नाइनटीन सेंचुरी से ही। अर्ली नाइनटीन सेंचुरी मतलब 1801 से स्टार्ट हुई नाइनटीन सेंचुरी और 1810s and 20s तक अपन ये अर्ली नाइनटीन सेंचुरी मानते हैं, ठीक है। तो अर्ली नाइनटीन सेंचुरी में ब्रिटेन में ये जो ओक Forest थे ये खत्म हो रहे थे और इनकी रिक्वायरमेंट का के लिए होती थी टिम्बर सप्लाई के लिए। कौन किसके चाहिए टिम्बर सप्लाई? रॉयल नेवी के लिए। अब ये नेवी बहुत ज़रूरी है भाई। नेवी ज़रूरी क्यों है? क्योंकि नेवी नहीं होगी तो दूसरी कंट्रीज को ये अपनी कॉलोनी कैसे बनाएँगे? दूसरी कंट्रीज में जो ये फूड ग्रेन्स प्रोड्यूस कर रहे हैं, रॉ मटेरियल प्रोड्यूस कर रहे हैं, उसको यूरोप तक कैसे ले जाएँगे? इन सब चीज़ों के लिए इनको नेवी चाहिए और नेवी तक सामान पहुँचाने के लिए रेलवेज चाहिए, है ना। तो इन दोनों रीजंस के कारण हम देखते हैं कि Forest जो है वो डिसअपियर हो रहे थे, है ना। तो 1820 से हम देखने लगते हैं कि सर्च पार्टीज India भेजी जाने लगी थी। अब ये जो India में जो Forest हैं ये उनका सर्वे कर रहे हैं और विद इन अ डिकेड यानी 10 साल के अंदर हम देखते हैं कि इन्होंने सर्वे कर लिया पूरा और ट्रीज काट कर यहाँ से India से टिम्बर जो है वो एक्सपोर्ट करने लगे विद इन टेन, टेन ईयर्स, ठीक है। अब इसके कारण क्या हो रहा है, Forest तेजी से डिसअपियर हो रहा है। अब शुरुआत में तो हम देखते हैं कि भाई सिर्फ नेवी के लिए चाहिए, लेकिन 1850 से India में रेलवेज जो है वो स्प्रेड होने लगा था, बहुत तेजी से स्प्रेड होने लगा, तो एक और नई डिमांड क्रिएट हो गई रेलवे Sleepers की, ठीक है। तो ये बहुत ही एसेंशियल था रेलवेज। क्यों था एसेंशियल? पहली चीज कॉलोनियल ट्रेड के लिए, जैसे कि मैंने बताया कि भाई इनको जो भी फूड ग्रेन्स और रॉ मटेरियल India में प्रोड्यूस किए हैं वो यूरोप भेजना है, तो कॉलोनियल ट्रेड के लिए रेलवे जरूरी था। लेकिन साथ ही कॉलोनी पर कंट्रोल एस्टेब्लिश करने के लिए भी था। तो इंपीरियल ट्रुप्स को यदि एक जगह से दूसरी जगह मूव करना है तो उसके लिए भी इनको क्या चाहिए, रेलवे Sleepers चाहिए। क्यों? क्योंकि वो Sleepers जो है ना वो ट्रैक को बाइंड करके रखेंगे, है ना। वो Sleepers के बिना ट्रैक एक साथ नहीं रहेगा और रेलवेज उस पर चल नहीं पाएगी, है ना। तो रेलवे Sleepers और नेवी के कारण Forest डिसअपियर हो रहा था। इस चीज को समझने के लिए कुछ डेटा भी हम यहाँ पर देखते हैं कि एक रे-, एक माइल का रेलवे ट्रैक बनाने के लिए लगभग 1760 से 2000 Sleepers की रिक्वायरमेंट होती थी, ठीक है। अब इतने सारे Sleepers बनाने के लिए बहुत सारे पेड़ काटने पड़ेंगे, है ना। और 1860 से तो बहुत तेजी से एक्सपेंड हो रहा था रेलवे। कितना तेजी से एक्सपेंड हो रहा था देखो भाई इसका डेटा, 1890 में 25,000 किलोमीटर का ट्रैक India में आ चुका था और 1946 में ट्रैक लेंथ कितनी हो गई। ये डेटा जो है ना ये एनसीईआरटी में गलत दिया, लेकिन मैंने इसको एज it is लिया है, है ना। यहां पर लिखा है ये seven lakh sixty five thousand kilometre track length, इतनी तो आज भी नहीं है India में, आप ट्रैक लेंथ चेक करोगे ना तो ये सेवन लाख तो है ही नहीं, ये सिक्सटी फाइव थाउजेंड है, लेकिन आपकी जो एनसीईआरटी की बुक है उसमें seven lakh sixty five thousand दिया है, इसीलिए मैंने इस डेटा को एज इट इज लिया है। लेकिन इसको आप अपने स्कूल टीचर से कंफर्म कर लें, ऑनलाइन कंफर्म कर लें, उसके बाद इस डेटा को लिखें कि क्या चाहते हैं आपके टीचर्स। यदि बोलते हैं कि भैया नहीं यही लिखना है जो किताब में लिखना है तो ये लिख के आना, लेकिन ये डेटा गलत है। आप ट्रैक लेंथ यहाँ से सर्च कीजिएगा, ट्रैक लेंथ इन India, ठीक है, तो आपको मिल जाएगा कि 65,000 के आसपास ही है, अभी भी बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ी है, 66, 67,000 हुआ होगा मैक्सिमम, ठीक है। तो इस डेटा को एक बार चेक कर लीजिएगा। लेकिन हम ये देख रहे हैं कि रेलवेज बहुत तेजी से एक्सपेंड हो रहा था और इसके लिए Sleepers चाहिए थे। कितना देखो फॉरेस्ट कैसे तेजी से घट रहा है इसके कारण कि 1850s में हम देखते हैं अकेले मद्रास प्रेसिडेंसी में 35,000 ट्रीज एनुअली कट किए जा रहे थे, है ना। हर साल 35,000 पेड़ काटे जा रहे हैं जो रेलवे Sleepers जो है ना, इनके लिए बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट है क्योंकि इसकी, ठीक है। और गवर्नमेंट कैसे कट कर रही है, गवर्नमेंट क्या कर रही है, कॉन्ट्रैक्ट दे रही है। अब जिनको इसके कॉन्ट्रैक्ट मिले वो ये सोच ही नहीं रहे कि किस तरीके से पेड़ काटना है, बिना सोचे समझे जो पेड़ सामने आ गया उसको काटते चले जा रहे थे, है ना। तो इनडिस्क्रिमिनेटली ये जो कॉन्ट्रैक्टर्स हैं ये पेड़ों को काटते जा रहे थे। और जहां जहां ट्रैक बनना है वहां तो ये फॉरेस्ट का सोच ही नहीं रहे, जहां जहां रेलवे ट्रैक बनाने थे उसके आसपास तो जितने भी जितना भी फॉरेस्ट था बहुत तेजी से डिसअपियर हो रहा था। तो फॉरेस्ट के डिसअपियर होने के तीन रीजंस अपन को अभी मिल गए, एक कल्टीवेशन, दूसरा नेवी और तीसरा रेलवे Sleepers, ठीक है। चौथा एक और पॉइंट हम देखते हैं, प्लांटेशन। प्लांटेशन क्या होता है? प्लांटेशन का मतलब होता है स्ट्रेट रोज में ट्रीज लगाना एक ही वैरायटी के, है ना, वो प्लांटेशन कहलाता है, ठीक है। तो इसमें क्या करते हैं, जो नेचुरल फॉरेस्ट होता है उसको खत्म करते हैं। नेचुरल फॉरेस्ट में क्या होता है, बहुत ज्यादा वैरायटी होती है, लेकिन इनको वैरायटी नहीं चाहिए, इनको एक टाइप के पेड़ चाहिए, टी के, कॉफी के या रबर के। क्यों? इनकी डिमांड है यूरोप में, इनकी डिमांड है तो यूरोप में जैसी डिमांड थी वैसी चीजें कॉलोनीज में प्रोड्यूस की जा रही थी, तो India में भी प्रोड्यूस कर रहे हैं टी, कॉफी एंड रबर। इसके लिए Plantations बन रहे हैं। अब यहाँ भी गवर्नमेंट क्या करेगी, कॉन्ट्रैक्ट्स देगी, लीज पर दे देगी जमीन, किसको देगी, यूरोपियंस को ही देगी और बहुत सस्ते दामों पर देगी। तो colonial government ने क्या किया, colonial government ने फॉरेस्ट पर कब्जा कर लिया। कैसे किया, फॉरेस्ट लॉ बनाकर, उसके बारे में अभी हम पढ़ेंगे। तो फॉरेस्ट लॉ बनाकर इन्होंने फॉरेस्ट पर कब्जा कर लिया और जो वास्ट एरियाज हैं वो यूरोपियन प्लांटर्स को दे रहे थे एट चीप रेट्स।
ठीक है, बहुत सस्ते दामों पर इनको दे रहे थे और ये लोग क्या कर रहे हैं, इनको एनक्लोज कर रहे हैं और फॉरेस्ट क्लियर करके उस पर टी, कॉफी और रबर जैसी चीजें प्रोड्यूस कर रहे थे। तो ये फोर्थ पॉइंट हमको मिल गया कि कैसे India में Deforestation हो रहा था। ठीक है, अब Deforestation ये करें तो, तो ठीक है, लेकिन कोई दूसरा करे तो दिक्कत है। ये जो ब्रिटिशर्स हैं इनको अब चिंता होने लगी कि यार जो लोकल लोग हैं ये टिम्बर खराब कर रहे हैं, तो कैसे टिम्बर को प्रोटेक्ट करें और कैसे हम दूसरे लोगों को रोकें कि वो फॉरेस्ट का यूज ना कर पाएं, सिर्फ गवर्नमेंट यूज कर पाए। अब हम इसी पॉइंट पर आने वाले हैं कि कैसे ये फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट कर रहे थे और कैसे ये एक प्लानिंग के थ्रू पूरा commercial Forestry जो है ना, commercial Forestry का मतलब क्या है यहाँ का, अब फॉरेस्ट को कमर्शियल पर्पस के लिए यूज करना है। तो इनकी समस्या क्या है? समस्या ये है कि भैया इनको टिम्बर चाहिए है रेलवे और शिप्स, शिप्स के लिए, लेकिन कोई दूसरा यूज ना कर सके। ठीक है, तो किस चीज के लिए वरीड थे वो? Use of forest by local people and reckless felling of tree by local traders. इनको ये लग रहा था कि ये फॉरेस्ट को ये लोग डिस्ट्रॉय कर देंगे। तो इसके लिए क्या किया इन्होंने, एक जर्मन एक्सपर्ट को बुलाया जिनका नाम था डाइट्रिच ब्रांडिस। डाइट्रिच ब्रांडिस, देखो नाम सुन के बड़ा अच्छा सा नहीं लग रहा, डाइट्रिच बहुत अच्छा खाना है ना, ब्रांडिस ब्रांडेड खाना, इस तरीके का नाम लग रहा है। लेकिन ये कौन है, एक जर्मन एक्सपर्ट हैं और इनको काहे के लिए बुलाया गया है कि ये जो फॉरेस्ट है इनको कैसे प्रोटेक्ट करें टू गेन टिम्बर। याद रखना ये फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं लेकिन एनवायरमेंट के प्रोटेक्शन के लिए नहीं, ये चाहते हैं कि इनको रेलवेज और शिप्स बनाने के लिए जो टिम्बर चाहिए है उसके लिए फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट करना है। इसीलिए इन्होंने डाइट्रिच ब्रांडिस को बुलाया और India का first inspector general of forest बना दिया, है ना। तो क्वेश्चन बन सकता है यहां से, who was the first inspector general of forest in India? Dietrich Brandis. अब इन्होंने आकर क्या किया, इन्होंने आकर ये कहा कि भैया लोगों को साइंस ऑफ कंजर्वेशन में ट्रेनिंग देने की जरूरत है। किस चीज में ट्रेन करना है? साइंस ऑफ कंजर्वेशन में, ठीक है। और उसके लिए क्या करना पड़ेगा? फॉरेस्ट को मैनेज करना पड़ेगा, ठीक है। अब ये फॉरेस्ट को मैनेज करने के लिए क्या करना पड़ेगा? एक सिस्टम बनाना पड़ेगा, प्रॉपर सिस्टम बनाना पड़ेगा जिसमें क्या होंगे, रूल्स होंगे, और जो ये रूल्स फॉलो नहीं करेगा उसके ऊपर लीगल सैंक्शंस लगाए जाएंगे, फाइन लगाया जाएगा, ठीक है। तो ये कह रहे हैं कि साइंस ऑफ कंजर्वेशन में ट्रेनिंग कैसे देंगे, रूल्स बनाएंगे, इन रूल्स को जो फॉलो नहीं करेगा उस पर लीगल सैंक्शंस लगाएंगे, ठीक है। और इस तरीके से एक पूरा सिस्टम ये डेवलप कर लेंगे, मैनेज कर रहे हैं ये फॉरेस्ट को, ठीक है, और इस तरीके से ये फॉरेस्ट को बचा पाएंगे। और इन रूल्स में क्या होगा? इन रूल्स में ये होगा कि लोग ट्रीज नहीं काट सकेंगे, अपने एनिमल्स को ग्रेजिंग के लिए नहीं ले जा सकेंगे, इन चीज़ों को रेस्ट्रिक्ट कर दिया जाएगा ताकि फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट किया जा सके फॉर टिम्बर, ठीक है। अब देखो भाई, ट्रीज की फेलिंग रोक दी, यानी ट्री काटना बैन कर दिया, ग्रेजिंग कराना बैन कर दिया, लोगों की लाइफ पर इफेक्ट होगा। पहले वो लोगों की लाइफ की बात बाद में करेंगे, ये किया कैसे इन्होंने? ये करने के लिए इन्होंने India में एक इंस्टीट्यूशन सेटअप किया जिसे आज हम क्या कहते हैं, इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज। ये सर्विसेज हैं, है ना। 1864 में इन्होंने इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज एस्टैब्लिश की डाइट्रिच ब्रैंडिस ने, और 1865 में इन्होंने इंडियन फॉरेस्ट एक्ट बनाया। ये जो इंडियन फॉरेस्ट एक्ट इन्होंने बनाया है, इस इंडियन फॉरेस्ट एक्ट में वो पनिशमेंट जो लीगल सैंक्शंस की हम बात कर रहे थे वो दिया हुआ है। तो ये कह रहे हैं कि यदि कोई रूल्स फॉलो नहीं कर रहा हो, विदाउट परमिशन कोई ट्रीज काट रहा है तो उसको पनिश किया जाएगा। कैसे पनिश किया जाएगा, कितना पनिशमेंट मिलेगा, वो दिया कहाँ है, इंडियन फॉरेस्ट एक्ट 1865 में, ठीक। एक तो ये किया इन्होंने पनिशमेंट के लिए, मैनेजमेंट का सिस्टम बना दिया, ठीक है। लेकिन मैनेजमेंट सिखाना है कि मैनेज करने के लिए और क्या-क्या करना पड़ेगा, कैसे साइंटिफिक फॉरेस्ट्री करें। तो इन्होंने imperial forest research institute establish किया देहरादून में 1906 में। यहां पर इनको साइंटिफिक फॉरेस्ट्री सिखाई जा रही है। हालांकि ये सिर्फ नाम लग रहा है साइंटिफिक, फॉरेस्ट्री एक्चुअली में साइंटिफिक नहीं थी। क्या हो रहा था यहां पर, जो साइंटिफिक फॉरेस्ट्री के नाम पर जो कुछ भी ये सिखा रहे हैं ना, आजकल के इकोलॉजिस्ट जो कहते हैं कि ये तो साइंटिफिक एक भी थी नहीं, ये एक्चुअली में प्लांटेशन सिखा रहे थे। यहां पर क्या था, इस प्लांटेशन में क्या होता था भाई, एक ही टाइप के ट्रीज प्लांट किए जा रहे थे इन स्ट्रेट रोज, ठीक है। तो जो डाइवर्स फॉरेस्ट थे उनको खत्म कर दिया गया, नेचुरल फॉरेस्ट को खत्म कर दिया गया और उसकी जगह पर एक टाइप के ट्रीज स्ट्रेट रोज में इस तरीके से लगाए जाते थे और इसको हमने क्या कहा, प्लांटेशन, ठीक है। तो ये साइंटिफिक फॉरेस्ट्री के नाम पर क्या सिखा रहे हैं, एक्चुअली में प्लांटेशन सिखा रहे हैं, है ना। अब इसमें क्या होता था, फॉरेस्ट ऑफिसर्स हैं, ये फॉरेस्ट ऑफिसर्स सर्वे किया करते थे फॉरेस्ट का। सर्वे करके इन्होंने क्या किया, एस्टिमेटेड एरिया निकाला कि कितना एस्टिमेटेड एरिया है अंडर डिफरेंट ट्रीज, ठीक है, कौन-कौन से टाइप के ट्री लगे हुए हैं कितने एरिया में। फिर वो प्लान बनाते थे, वर्किंग प्लान। किस चीज के लिए वर्किंग प्लान बनाते थे, मैनेजमेंट के लिए, कि कितना फॉरेस्ट काटना है, ठीक है, उसको काटेंगे और फिर कुछ सालों के लिए छोड़ देंगे ताकि वहाँ फिर से रीग्रोथ हो सके और दोबारा से उस टिम्बर का यूज किया जा सके, है ना। तो प्लान किस चीज का बनता था? प्लांटेशन एरियाज में कि कितना प्लांटेशन एरिया हर साल काटना है, ठीक है, फिर उसको छोड़ देते थे, रिप्लांट किया जाता था ताकि अगले कुछ सालों में वो फिर से उसकी ज-, उस जगह से टिम्बर गेन कर सकें। तो इस तरीके से वर्किंग प्लान्स बनाए जा रहे हैं काय में, मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट्स में और फॉरेस्ट सर्विसेज में, ठीक। अब ये जो फॉरेस्ट एक्ट था ना, इस फॉरेस्ट एक्ट में दो बार अमेंडमेंट किया गया, 78 में और 1878 एंड 1927 में। ये जो 1878 का एक्ट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे फॉरेस्ट को तीन कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया गया, reserve forest, protected forest and village forest. जो सबसे अच्छे क्वालिटी के फॉरेस्ट थे वो क्या कहलाए? Reserve forest. और इन रिजर्व फॉरेस्ट से tribals कुछ भी नहीं ले सकते, इवन अपने खुद के यूज के लिए भी कुछ नहीं ले सकते थे। Plantation, सॉरी, खुद का यूज तो ठीक है, मतलब मार्केट में बेचना तो अलग बात है, खुद के यूज के लिए भी ये लोग कुछ नहीं ले सकते, हाउस बिल्डिंग के लिए या फ्यूल के लिए भी ये लोग कुछ नहीं ले सकते। तो सबसे अच्छे क्वालिटी के जो फॉरेस्ट थे वो काय में रखे गए? रिजर्व फॉरेस्ट की कैटेगरी में, ठीक। अब ये देखते हैं कि इससे लोगों की लाइफ पर क्या इफेक्ट हुआ, है ना। अभी तो हमने ये देख लिया कि भाई गवर्नमेंट क्या-क्या कर रही है, कौन से फॉरेस्ट एक्ट बनाया और उस फॉरेस्ट एक्ट से कैसे उन्होंने फॉरेस्ट को तीन कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया। अब उस फॉरेस्ट एक्ट के कारण देखो लोगों की लाइफ पर क्या इंपैक्ट हुआ, ये समझने के लिए पहले ये समझते हैं कि भाई फॉरेस्ट में रहने वाले लोगों के लिए ये फॉरेस्ट का यूज क्या था, ठीक है, और गवर्नमेंट के लिए फॉरेस्ट का यूज क्या था, या ऐसे कहें कि इनके लिए गुड फॉरेस्ट की डेफिनेशन क्या है, ठीक है। दोनों के लिए अलग होगी, फॉरेस्टर्स जो हैं उनके लिए गुड फॉरेस्ट की डेफिनेशन अलग होगी और विलेजर्स के लिए अलग होगी। विलेजर्स क्या चाहते हैं? मिक्सचर ऑफ स्पीसीज। किस टाइप की स्पीसीज का मिक्सचर? जो इनकी नीड्स फुलफिल कर सकें, डिफरेंट नीड्स हैं इनकी, फ्यूल, फॉडर एंड लीव्स की, ये जो नीड्स फुलफिल कर सकें ऐसे फॉरेस्ट इनको चाहिए। और फॉरेस्ट डिपार्टमेंट क्या चाहता है, किस तरीके के ट्रीज चाहता है जो शिप बिल्डिंग और रेलवेज के काम आए, यानी कि इनको क्या चाहिए? Hardwood and tall and straight trees, ठीक है। तो इनको क्या चाहिए? Hardwood and tall and straight trees. तो इनको किस तरीके के ट्रीज चाहिए? साल एंड टीक, ठीक है। इस तरीके के फॉरेस्ट को ये प्रमोट कर रहे हैं, ठीक। लेकिन यदि हम बात करें फॉरेस्ट में रहने वाले लोगों की यानी tribals की, उनको क्या चाहिए? उनको चाहिए roots, leaves, fruits and tubers, जिनका डिफरेंट यूज है इनके लिए। क्या डिफरेंट यूज है, जरा अब हम सब इनके यूज पढ़ते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं फ्रूट्स एंड ट्यूबर्स। ये न्यूट्रिशियस होते हैं, बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशन होता है इनमें। तो ये फ्रूट्स एंड ट्यूबर्स कब काम आते थे इन tribals के? जब इनके पास फसल नहीं है, यानी ड्यूरिंग मॉनसून, ठीक है। तो ड्यूरिंग मॉनसून ये लोग फ्रूट्स एंड ट्यूबर्स का यूज करते थे। बहुत सारी हर्ब्स ऐसी होती थी जिनको ये मेडिसिनल पर्पस के लिए यूज करते थे। वुड से ये एग्रीकल्चरल इंप्लीमेंट्स बनाते थे। बैम्बू का यूज ये कई तरीकों से कर रहे थे, फेंसिंग के लिए भी कर रहे थे और बास्केट्स एंड अम्ब्रेला बनाने के लिए भी ये बैम्बू का यूज किया करते थे। और भी कई सारी चीज़ें हैं, जैसे कि जो, अ, गॉड्स होते हैं, है ना, जैसे कि, अ, बॉटल गॉड, ठीक है, तो इस तरीके के जो गॉड्स होते थे इनको सुखा कर उसको अंदर से पहले खोखला कर लिया, फिर सुखा लिया, तो पोर्टेबल वाटर बॉटल की तरह यूज़ किया जा सकता था, ठीक है। माने हर चीज़ जो फॉरेस्ट में मिल रही है उसका किसी ना किसी तरीके से यूज़ कर रहे हैं। जैसे कि लीव्स की बात करें, लीव्स से क्या बनाते थे, डिस्पोजेबल प्लेट्स, है ना, पत्तल कहते हैं हम जिनको, उसी से उन्होंने कप्स बना लिए। सायरी क्रीपर जो होता है, क्रीपर्स हम जानते हैं क्या होते हैं, जो प्लांट्स जो होते हैं ना, जो ज़मीन पर रहते हैं बिल्कुल, क्रीपर्स, है ना, तो क्रीपर्स का यूज किया जा सकता था रोप्स बनाने के लिए। और सेमूर नाम का एक पेड़ होता था, इसकी जो बार्क होती थी, है ना, बार्क यानी उसकी छाल, उसको ये चाकू की तरह यूज करते थे टू ग्रेटर वेजिटेबल्स। और ऑयल कहाँ से लाते थे कुकिंग के लिए और लैंप्स के लिए? महुआ का ट्री होता है फॉरेस्ट में, इसका जो महुआ का जो ऐसा फल होता है इसको प्रोसेस करके ये उससे ऑयल भी बनाते थे जो कुकिंग के लिए यूज होता था, और उसी ऑयल से ये अपने लैंप्स भी लाइट करते थे, ठीक है। तो बहुत सारे तरीके से हमने देखा कि इन्होंने फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स का यूज़ किया, लेकिन जब फॉरेस्ट एक्ट आया, फॉरेस्ट एक्ट ने क्या किया, ये सारी चीज़ें बैन कर दी। तो इसके कारण विलेजर्स को बहुत परेशानी फेस करनी पड़ रही है। अब उनकी जो एवरीडे प्रैक्टिसेस हैं वो क्राइम बन गई। Everyday practices like cutting wood, grazing their cattles, collecting fruits and roots, hunting, fishing, ये सब क्या हो गई, illegal because of the forest act of 1865, ठीक है। और फिर 1878 में और ज़्यादा उसको स्ट्रिक्ट कर दिया गया, है ना। तो अब क्या हो रहा है कि अब इनको हमने क्या देखा, ये फ्यूल वुड कलेक्ट नहीं कर सकते, बिना उसके तो खाना बनेगा ही नहीं। तो अब जो tribals हैं they were forced, forced to steal wood. अब उनको चोरी करना पड़ रहा, पहले जो उनका अधिकार था अब वो चोरी बन गया, उनसे सब कुछ छीन लिया गया, है ना, उनका अधिकार ही छीन लिया गया कि वो वहाँ से फॉरेस्ट से फ्यूल वुड भी कलेक्ट नहीं कर सकते। तो फ्यूल वुड भी कलेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, अब वो चोरी करने के लिए मजबूर हैं, और यदि पकड़े गए तो और समस्या। They were at the mercy of forest guards. अब फॉरेस्ट गार्ड क्या करेगा, ब्राइब लेगा, रिश्वत लेने लगे लोग।
ठीक, अब ये तो फिर भी ठीक है, रिश्वत ले रहे हैं, लेकिन जनरली लकड़ियाँ कलेक्ट करने के लिए कौन जाती थी? विमेन। उनकी कंडीशन और ख़राब थी, विमेन की कंडीशन ख़राब है, खतरा है इनको भाई, बहुत ज़्यादा खतरा है, कुछ भी हो सकता है इनके साथ वहाँ पर, है ना। लोगों को हरास तो कर ही रहे हैं ये, फ्री में खाना मांग ही रहे हैं ये पुलिस कांस्टेबल्स और फॉरेस्ट गार्ड्स, लेकिन विमेन के लिए स्पेशली खतरा है, उनकी जान का भी खतरा है उनको, और हो सकता है कि इनके साथ कुछ अनहोनी भी हो जाए। तो ये बहुत बुरी कंडीशन हो गई इन लोगों की। अब ये खाना बनाना भी इनके लिए मुश्किल हो गया, क्योंकि फ्यूल वुड कलेक्ट करना इनके लिए बैन कर दिया गया है, इलीगल हो गया है, तो लाइफ बहुत बुरी हो गई। ठीक है, ये तो हम बात कर रहे हैं एवरीडे प्रैक्टिसेस कैसे चेंज हुई। अब जो फॉरेस्ट में रहने वाले लोग हैं ना, वो कौन होते हैं? या तो वो कल्टीवेटर्स होते हैं, या तो वो हंटर एंड गैदरर्स होते हैं, ठीक है, या फिर जो नोमेडिक हर्डर्स होते हैं, है ना। तो नोमेडिक हर्डर्स के बारे में नेक्स्ट चैप्टर है पूरा, लेकिन यहाँ पर हम बात करते हैं कल्टीवेटर्स की और हंटर्स की कि इनकी लाइफ पर क्या इफेक्ट हुआ इस एक्ट का। तो जो कल्टीवेटर्स हैं यहाँ पर वो कौन है? शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स हैं, या उसे हम कहते हैं स्वीडन एग्रीकल्चर। शिफ्टिंग कल्टीवेशन में क्या होता है? फॉरेस्ट का एक एरिया क्लियर करते हैं, उसको जला देते हैं और जो राख बची उसी राख में सोइंग कर देते हैं, क्योंकि उससे सॉइल फर्टाइल होती है उस राख से। ठीक है, लेकिन इसमें ऐसा नहीं कि हर बार कोई नया एरिया क्लियर करेंगे, ये इनके एरिया मार्क्ड रहते थे, हर 10-12 साल में 15 साल में वहाँ वापस आएंगे, 18 साल में वहाँ वापस आएंगे, है ना। ये एरिया फिक्स्ड होता था, मार्क्ड होता था कि एक एरिया, दूसरा एरिया, तीसरा एरिया, चौथा एरिया, पांचवा एरिया, हर जगह पर 3-4 साल, 5 साल, जितने साल तक उस सॉइल में फर्टिलिटी है तब तक वहाँ वो एग्रीकल्चर करेंगे। जैसी सॉइल की फर्टिलिटी खत्म होने लगेगी वो वहाँ से दूसरे एरिया में शिफ्ट हो जाएंगे, लेकिन वो मार्क्ड एरियाज हैं, हर बार नए एरिया में शिफ्ट नहीं होंगे। तो चूंकि शिफ्ट हो होकर कल्टीवेशन कर रहे हैं, इसीलिए इसको हम क्या कहते हैं? शिफ्टिंग कल्टीवेशन। ये एक ट्रेडिशनल मेथड है एग्रीकल्चर की, लेकिन अलग-अलग जगहों पर इसके अलग-अलग नाम हैं, है ना। देखो ऐसा नहीं कि सिर्फ ये India में होती है, पूरे एशिया में कई जगह पर होती है, अफ्रीका में और साउथ अमेरिका में, और इसके लोकल नाम है, जैसे कि लैडिंग कहाँ कहते हैं? साउथ ईस्ट एशिया में लैडिंग कहते हैं। मिल्पा कहाँ कहते हैं? सेंट्रल अमेरिका में मिल्पा कहते हैं। चिटमिन, चिटमिन एंड टेवी ये कहाँ कहते हैं? अफ्रीका में। और चेना कहाँ कहते हैं? श्रीलंका में। ये अलग-अलग कंट्रीज का बताया। अब India में ही देखो, India में अलग-अलग रीजन में अलग-अलग नाम है। धाया, पेंडा, बेवार, नेवाडा, झूम, ये चलता है नॉर्थ ईस्ट में और सबसे ज़्यादा यही पूछा जाता है। पोडू, कंडाद एंड कुमरी, ये India में इतने सारे नाम हैं इसके। अब ये सारे नाम याद जिसको हो जाएं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन इसमें से कुछ खास तो याद करना ही है, जैसे कि shifting cultivation in swidden agriculture तो याद रखना है India में, इसके अलावा इसके लिए झूमिंग याद रखना है, सेंट्रल अमेरिका में मिल्पा याद रखना है, ठीक है।
तो ये तो नाम अपन को याद करने हैं कि कौन-कौन से डिफरेंट नाम से ये जाना जाता है और कैसे किया जाता है। ये मैंने आपको बताया कि एक पार्ट होता है फॉरेस्ट का, उसको कट करते हैं और उसको बर्न कर देते हैं, रोटेशन में ये सब होता है, मतलब ऑलरेडी मार्क्ड एरियाज होते हैं। सीड्स कैसे शो, सो, सो की जाती हैं, जो एशेस बची उसी में जैसे ही फर्स्ट मानसून आया, पहली शावर्स हुई, उसके तुरंत बाद सोइंग, सोइंग कर देते हैं और हार्वेस्टिंग कब होगी, अक्टूबर नवंबर में होगी। तब तक ये लोग जो फ्रूट्स एंड ट्यूबर्स हैं उसका यूज करेंगे। फिर क्या होगा, जब वहाँ से उसकी कल्टीवेशन के कारण जो फर्टिलिटी रिड्यूस हुई है तो उस ज़मीन को 12 से 18 साल के लिए खाली छोड़ देते हैं। लेफ्ट फेलो मतलब खाली छोड़ देना, ठीक है। और डिफरेंट टाइप की क्रॉप्स इस पर प्रोड्यूस की जाती हैं। अब कौन-कौन सी क्रॉप्स प्रोड्यूस होती हैं जरा इस पे भी हम ध्यान दे लेते हैं कि central India में, अफ्रीका में मिलेट्स प्रोड्यूस होते हैं, है ना, ज्वार, बाजरा, रागी वगैरह, ये मिलेट्स प्रोड्यूस होते हैं central India and Africa में, ठीक है। ब्राजील यानी कि साउथ अमेरिका, वहाँ पर मैनियोक प्रोड्यूस होता था। और जो लैटिन अमेरिका के अदर पार्ट्स हैं वहाँ पर मेज एंड बीन्स वगैरह भी प्रोड्यूस की जाती थी। तो ये डिफरेंट डिफरेंट क्रॉप्स यहाँ पर प्रोड्यूस की जाती हैं ना, इस तरीके का दिखता है मैनियोक, है ना, एक डंडे जैसा ही दिखता है वो, ठीक है। हमारे यहाँ जैसे शकरकंद दिखता है, लेकिन शकरकंद छोटा होता है, ये बहुत बड़ा होता है, ठीक। लेकिन ये जो शिफ्टिंग कल्टीवेशन की प्रैक्टिस है, यूरोपियंस इसको हार्मफुल समझते थे। क्यों हार्मफुल समझ रहे हैं? क्योंकि इससे इनको टिम्बर नहीं मिलेगा, वैल्यूएबल टिम्बर खराब हो रहा है इससे, क्योंकि आप जला दे रहे हो उसको, है ना। तो इनको ये लग रहा है कि भाई यदि ये जो, अ, कमर्श-, सॉरी, ये शिफ्टिंग कल्टीवेशन या स्वीडन एग्रीकल्चर परफॉर्म कर रहे हैं, तो इसके कारण ये रेलवेज के लिए जो टिम्बर चाहिए उसके लिए ट्रीज प्रोड्यूस नहीं कर पाएँगे, ट्रीज ग्रो नहीं कर पाएँगे, और इसीलिए इसको बैन कर दिया गया, ठीक है। एक तो ये हो गया कि टिम्बर चाहिए था और ये वैल्यूएबल टिम्बर को जला दे रहे हैं। दूसरा क्या, जो वैल्यूएबल टिम्बर है उसको जलाने के कारण आसपास जो और टिम्बर है उसमें भी फॉरेस्ट फायर का खतरा है, फ्लेम्स इधर उधर जा सकती हैं और हो सकता है पूरे जंगल में आग लग जाए और ज़्यादा फॉरेस्ट का नुकसान हो जाए, ठीक। दूसरा रीजन ये हो गया फॉरेस्ट फायर का खतरा है। तीसरा, टैक्स कलेक्ट नहीं कर पा रही है, कैलकुलेट ही नहीं कर पा रहे। अब आप कुछ दिन यहाँ खेती कर रहे हैं, फिर कुछ समय कहीं और चल गए, फिर कुछ कहीं और कहीं चले गए, तो इसके कारण क्या होगा, गवर्नमेंट जो है वो टैक्स कैलकुलेट नहीं कर पा रही है, तो टैक्सेस भी नहीं मिल रहे, वैल्यूएबल टिम्बर भी चला जा रहा है, ऊपर से फॉरेस्ट फायर हो गई तो और ज़्यादा नुकसान हो जाएगा। इसीलिए इनने क्या डिसाइड किया, शिफ्टिंग कल्टीवेशन को बैन कर दिया। शिफ्टिंग कल्टीवेशन को बैन कर दिया तो क्या होगा, अब जो लोगों के पास पहले क-, क-, उनको काम करने की ज़रूरत नहीं थी क्योंकि फॉरेस्ट में वो अपना फूड प्रोड्यूस कर ले रहे हैं, लेकिन अब उनको सब कुछ छोड़ना पड़ेगा। They were forcibly displaced from their homes, ज़बरदस्ती उनको वहाँ से निकाला गया।
अब इसका इफेक्ट क्या होगा? या तो उनको ऑक्यूपेशन चेंज करना पड़ेगा, तो कई सारे लोगों ने ऑक्यूपेशन चेंज कर दिया, कई लोग लेबर बन गए, माइंस में, Plantations में काम कर रहे हैं, और कुछ लोगों ने Rebellion करी, कुछ छोटी और बड़ी रिबेलियंस हुई जिसके बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो ये कल्टीवेटर्स की condition. But what about hunters and gatherers? Hunting बड़ी समस्या हो गई, हंटिंग भी बैन कर दी। हंटिंग भी किसकी? छोटे जानवरों की हंटिंग बैन कर दी, बड़े जानवरों की हंटिंग तो इनके लिए स्पोर्ट था, है ना। तो जैसे जिनकी हंटिंग पर ये सर्वाइव कर रहे थे ना, जैसे हंटिंग ऑफ डियर, पार्ट्रिज और बहुत सारे अदर जो छोटे से एनिमल्स होते थे जिनकी हंटिंग पर ये लोग सर्वाइव करते थे, इसको बैन कर दिया गया। ठीक है, फॉरेस्ट लॉ में इन चीज़ों को बैन कर दिया गया। और यदि पकड़े गए हंटिंग करते हुए तो उसको हंटिंग नहीं बोलेंगे, उसको क्या बोलेंगे फिर? पोचिंग बोलेंगे, और इसके लिए पनिशमेंट भी मिलेगी। ठीक है, ये स्मॉल एनिमल्स के लिए था, लेकिन लार्ज एनिमल्स की हंटिंग क्या बन गया इनके लिए? स्पोर्ट। लार्ज एनिमल्स की हंटिंग हमारे यहाँ हमेशा से स्पोर्ट्स की तरह देखा जाता रहा है। कई सारे ऐसे पेंटिंग्स अपन देखते हैं जहाँ पर हम देखते हैं कि जो कोर्ट ऑफिशियल्स होते हैं या नोबिलिटीज होती हैं वो टाइगर्स की हंटिंग को एज अ ट्रॉफी देखते थे, है ना। कई सारी ऐसी मुगल पेंटिंग्स भी हम देखेंगे जहाँ पर हंटर्स जो किंग्स हैं या जो प्रिंस हैं वो हंटिंग को एंजॉय कर रहे थे। ठीक है, लेकिन उस समय ये जो हंटिंग हो रही थी ये इतनी एक्सटेंसिव नहीं थी, लेकिन colonial रूल जब स्टार्ट हुआ तो ये हंटिंग का जो स्केल था बहुत ज़्यादा बढ़ गया, बहुत ज़्यादा हंटिंग होने लगी, इतनी ज़्यादा हंटिंग होने लगी कि जो कुछ वेर, कुछ एनिमल्स की स्पीसीज थी ना वो एक्सटिंक्ट होने की कगार पे आ गई, जैसे कि टाइगर्स। कितना ज़्यादा इनको मारा जा रहा है और क्यों मारा जा रहा है भाई? ये कह रहे हैं कि ये जो टाइगर्स हैं या जो भी बड़े एनिमल्स हैं ना, ये एक सैवेज सोसाइटी का साइन है, ये प्रिमिटिव और वाइल्ड सोसाइटी का साइन है, लार्ज एनिमल्स। और ब्रिटिशर्स को ये लगता था कि इनको मार कर ये इंडियंस को सिविलाइज कर सकते हैं, इसीलिए जो बड़े एनिमल्स हैं वो डेंजरस हैं, उनको मारने की ज़रूरत है, क्योंकि इन बड़े एनिमल्स के डर से लोग एग्रीकल्चर नहीं करेंगे वहाँ पर, है ना। तो ये कह रहे हैं कि India को सिविलाइज किया जा सकता है। और जिन एरियाज में लोग एग्रीकल्चर कर रहे हैं उन एरियाज में टाइगर्स को मारने के लिए, वुल्फ्स को मारने के लिए रिवॉर्ड दिया जा रहा है। क्यों? क्योंकि ये कह रहे हैं कि ये कल्टीवेटर्स के लिए खतरा है। अब कितने टाइगर्स मारे, ये देखो इसका डेटा दिया है कि बिटवीन 1875 एंड 1925, इन 50 सालों में 80,000 टाइगर्स, 1,50,000 लेपर्ड्स एंड 2 lakh wolves were killed. ये सोचो 80,000 टाइगर्स मार दिए इन्होंने।
आज मुश्किल से तीन हज़ार बचे हैं और वो भी हमने प्रोटेक्ट किया तो वहाँ तक पहुँचे हैं, अदरवाइज तो नंबर वो पंद्रह सौ के आसपास आ गया था। आज हम बचाते फिर रहे हैं। उस समय तो ये मार रहे हैं इनको, क्यों क्यों मार रहे हैं? कह रहे हैं कि ये खतरा है कल्टीवेटर्स के लिए। क्यों खतरा? अरे भाई कल्टीवेशन नहीं होगा चल जाएगा। अब कल्टीवेशन के चक्कर में मार दिया इनको, कल्टीवेशन एक्सपैंड कर रहे हैं, फॉरेस्ट खत्म होते चले जा रहे हैं। और आज आज जो इकोनॉमिस्ट हैं, एनवायरमेंटलिस्ट हैं, इकोलॉजिस्ट हैं, वो कह रहे हैं इनको मारना नहीं था, इनको तो बचाना था, तभी तो बैलेंस बना रहेगा, इकोलॉजिकल बैलेंस बना रहेगा, है ना। तो ये जो फॉरेस्ट है ना, ये सॉरी, ये जो टाइगर्स, वुल्व्स एंड लेपर्ड्स, इनको मारा जा रहा है, इनको स्पोर्टिंग ट्रॉफी की ट्रॉफी की तरह देखा जा रहा है। देखो एक अकेले एक व्यक्ति ने, महाराजा ऑफ सरगुजा, इन्होंने अकेले 1157 टाइगर्स एंड 2000 लेपर्ड्स मार डाले। और एक ब्रिटिश ऑफिसर जॉर्ज यूल, इन्होंने 400 टाइगर्स मार डाले, है ना। तो आज की कंडीशन में देखें तो ये कितना बड़ा लॉस था हमारे लिए। उस समय इनको ये समझ में नहीं आ रहा था। उस समय तो इन्होंने कुछ एरिया रिजर्व ही कर दिए कि यहाँ पर फॉरेस्ट, यहाँ पर फॉरेस्ट में हंटिंग ही होगी, है ना। तो कुछ एरियाज जो थे ना वो हंटिंग के लिए रिजर्व थे। बहुत बाद में हमारे एनवायरमेंटलिस्ट को समझ में आया कि इनको मारना नहीं था बल्कि इनको प्रोटेक्ट करना था। अब जाके हम इनको प्रोटेक्ट कर रहे हैं, इस पर लाखों करोड़ों रुपए खर्च करते हैं प्रोटेक्शन के लिए, क्योंकि बहुत ज़रूरी था ये, है ना। अब देखो कुछ लोगों को तो बहुत नुकसान हुआ, कल्टीवेटर्स का नुकसान नुकसान हुआ, हंटर्स का नुकसान हुआ, लेकिन कुछ लोगों का फ़ायदा भी हुआ, क्योंकि कुछ लोग जो न्यू ट्रेड अपॉर्चुनिटीज़ मिली और नया जो एम्प्लॉयमेंट मिल रहा था उसमें ये लोग एंटर हो रहे थे। हालाँकि इसका मतलब ये नहीं कि सबकी कंडीशन इंप्रूव हो रही है, है ना, बट कुछ लोगों की कंडीशन तो इंप्रूव हुई। कुछ लोगों ने ये जो न्यू अपॉर्चुनिटीज़ मिली उसका फ़ायदा उठाया। ट्रेड में क्या न्यू अपॉर्चुनिटीज़ थी, इनको समझने के लिए अपन एक एग्जाम्पल लेते हैं यहाँ पर कि India का तो नहीं, बट हम यहाँ पर एग्जाम्पल लेंगे अमेज़न फॉरेस्ट का, कि अमेज़न फॉरेस्ट में ब्राज़ील में एक ट्राइबल कम्युनिटी रहती थी, मुंडुरुकु ट्राइब, ठीक है। जब अपॉर्चुनिटीज क्रिएट हुई तो इन्होंने क्या किया, फॉरेस्ट से लेटेक्स कलेक्ट करना स्टार्ट किया, जो काय के लिए ज़रूरी होता था, रबर के लिए। रबर के लिए जो रॉ मटेरियल यूज होता है वो क्या होता है, लेटेक्स, ठीक है। तो ये लेटेक्स कलेक्ट करना इन्होंने स्टार्ट किया और ये सप्लाई करने लगे ट्रेडर्स को। पहले ये ब्राजीलियन हाईलैंड्स में रहते थे, अब ये क्या हुआ, ये ट्रेडिंग के कारण शिफ्ट हो गए।
ट्रेडिंग, ट्रेडिंग पोर्ट्स पर ही रहने लगे और कंप्लीटली ट्रेडर्स पर डिपेंडेंट हो गए। ये वहाँ से बाहर आ गए, ये मेन स्ट्रीम का हिस्सा बन गए, उस ट्रेड का हिस्सा बन गए। ठीक है, मतलब फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स में ट्रेड कर रहे हैं। India में भी फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स में ट्रेड होता था, हमारे यहाँ ये कोई नई बात नहीं है। आदिवासी कम्युनिटीज थी बहुत सारी जो बंजारा कम्युनिटी की मदद से फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स बेचा करते थे, है ना। बंजारा एक कम्युनिटी है, इनके जैसी और भी कई सारी ट्राइबल कम्युनिटीज हैं, लेकिन बंजारों की मदद से फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स बेचा करते थे, जैसे कि हाइड्स यानी कि स्किन, है ना, leather, horns, silk cocoons, ivory यानी एलिफेंट्स के जो दांत होते हैं, bamboo, spices, fibres, grasses, gums and resins, है ना, रेजिन्स यानी कि किशमिश वगैरह। ये सारी चीजें बंजारों की मदद से ट्राइबल कम्युनिटीज सिटीज में और विलेजेस में बेचा करती थी। हमेशा से हमारे यहाँ होता रहा है। समस्या कब पैदा हुई? ब्रिटिशर्स के आने के बाद। क्यों? क्योंकि इस ट्रेड पर जो पहले बंजारे करते थे, गवर्नमेंट ने कंप्लीट रेगुलेशन स्टैब्लिश कर लिया, पूरा का पूरा गवर्नमेंट ने कंट्रोल कर लिया इसको। अब गवर्नमेंट ने कंट्रोल कर लिया तो ये किसको देंगे इसके राइट्स? फिर से यूरोपियंस को। तो यही किया इन्होंने। ट्रेडिंग के राइट्स किसको दिए इन्होंने? यूरोपियंस को, है ना। जो ट्रेडिंग, यूरोपियन ट्रेडिंग फर्म्स थी, लार्ज यूरोपियन ट्रेडिंग फर्म्स, उनको सोल राइट्स दे दिए फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स में ट्रेड करने के। और ऊपर से हंटिंग और ग्रेजिंग बैन कर ही चुके हैं ये ऑलरेडी, है ना। अब इसका असर क्या होगा? बहुत सारे जो पेस्टरलिस्ट हैं, नोमैडिक्स हैं, है ना, पेस्टरलिस्ट यानी कि जो जानवर पालते हैं, नोमैडिक्स यानी जो एक जगह से दूसरी जगह मूव होते हैं, तो ये हंटिंग और ग्रेजिंग पर ही डिपेंडेंट थे, जैसे कि Karawa, Karacha and Yerukula tribes of Madras presidency. इनका लाइवलीहुड खत्म हो गया। और इनको कई ऐसे भी थे जिनको क्या बोला जा रहा है, क्रिमिनल ट्राइब, मतलब वो बोल रहे हैं कि बाई बर्थ वो लोग क्रिमिनल हैं। एंड इन लोगों को फोर्स किया जा रहा है काम करने के लिए Plantations में एंड माइनिंग एरियाज में, वो भी अंडर गवर्नमेंट सुपरविजन। इतना आसान नहीं था इन लोगों के लिए कि ये काम भी कर सकें, तो काम भी करवा रहे हैं जबरदस्ती उनसे, लेकिन अंडर गवर्नमेंट सुपरविजन। ठीक है, तो न्यू अपॉर्चुनिटीज तो आई, लेकिन इन न्यू अपॉर्चुनिटीज का फायदा किसको मिला? कुछ लोगों को कुछ जगहों पर। इन न्यू अपॉर्चुनिटीज का मतलब कभी भी याद रखिएगा कि इंप्रूव्ड वेलबींग नहीं था। बहुत सारे लोगों की कंडीशन खराब थी। जैसे एक और एग्जाम्पल हम लेते हैं, असम में प्लांटेशन स्टार्ट हो चुका था टी का, तो बहुत सारे India के अलग अलग हिस्सों से यहाँ पर Plantations में काम करने के लिए tribals को ला रहे थे, है ना, जैसे कि संथाल एंड ओराउन्स, इनको ला रहे थे झारखंड से, एंड गोंड कम्युनिटी के लोगों को ला रहे थे छत्तीसगढ़ से, ठीक है, टी Plantations में काम करने के लिए। अब यहाँ कंडीशन क्या है, वेजेस बहुत लो हैं, कंडीशंस ऑफ वर्क बहुत ख़राब हैं, और ऊपर से वो अपने घर भी वापस नहीं जा सकते आसानी से। बहुत बुरी कंडीशन थी इनकी। ऐसी कंडीशंस में भी इन लोगों को काम करना पड़ रहा था, मजबूरी थी क्योंकि इनका लाइवलीहुड खत्म हो चुका है, फॉरेस्ट पर गवर्नमेंट ने कब्जा कर लिया है। ऐसी सिचुएशंस में ये लोग काम कर रहे थे। अब ऐसी सिचुएशंस में हम देखते हैं लोग शांत नहीं रह सकते, भाई परेशान है बहुत ज़्यादा। तो ये जो फॉरेस्ट कम्युनिटीज़ हैं, अब जो चेंजेस आ रहे हैं ना इनकी लाइफ में, उन चेंजेस के अगेंस्ट ये फॉरेस्ट कम्युनिटीज Rebellion कर रही हैं, ठीक है। अब ऐसी ही कुछ रिबेलियंस के बारे में हमको पढ़ना है, ठीक है, India में भी और कुछ अदर कंट्रीज में भी, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि India में कुछ पर्टिकुलर लीडर्स के बारे में पढ़ेंगे जिन्होंने ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट Rebellion की, लेकिन डिटेल में हम सिर्फ एक Rebellion के बारे में पढ़ेंगे और वो है बस्तर किंगडम में जो Rebellion हुई उसके बारे में, ठीक। तो अभी हम ये देख रहे हैं कि कौन-कौन से ऐसे ट्राइबल लीडर्स थे जिन्होंने Rebellion की, जैसे कि संथाल परगना में सिद्धू एंड कानू, ठीक है। संथाल परगना यानी आज के टाइम जो झारखंड और उड़ीसा वाला हिस्सा है वहां पर संथाल परगना हुआ करता था। छोटा नागपुर प्लेट्यू भी हम जानते हैं कि झारखंड वाले एरिया में आता है, यहाँ के जो लीडर थे बिरसा मुंडा, इनके बारे में हम जानते हैं <coughs> और इनके नाम से जयंती भी मनाई जाती है। अल्लूरी सीताराम राजू जो कि आंध्र प्रदेश के थे, ठीक है। ये कुछ ऐसे लीडर्स थे जिन्होंने ब्रिटिश गवर्नमेंट के अगेंस्ट, है ना, किसके अगेंस्ट लड़ाई लड़ी इन्होंने, ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट, क्योंकि ब्रिटिशर्स इनके एरियाज पर कब्जा कर रहे हैं, तो इन्होंने ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट लड़ाई लड़ी और इसीलिए आज भी ट्राइबल कम्युनिटीज इन लीडर्स को याद करती हैं in their songs, in their stories. मतलब ये लोग जो है ना कई जगहों पर तो भगवान के जैसे पूजे जाते हैं, जैसे कि भगवान बिरसा मुंडा, ठीक है। अब ऐसी ही एक Rebellion जो हुई बस्तर में 1910 में, बस्तर किंगडम में जो Rebellion हुई, इसके बारे में हमको पढ़ना है डिटेल में, है ना। तो थोड़ा सा बस्तर के बारे में जानकारी गेन कर लेते हैं पहले हम कि ये जो बस्तर किंगडम है ये इंडिपेंडेंस के पहले किंगडम था, लेकिन जब 1947 में हमें इंडिपेंडेंस मिली तो ये बस्तर किंगडम मर्ज कर दिया गया कांकेर किंगडम से और ये बना उस समय जो मध्य प्रदेश बना उसकी बस्तर डिस्ट्रिक्ट।
ठीक है, अब ये डिस्ट्रिक्ट फिर डिवाइड हुई 1998 में, तीन डिस्ट्रिक्ट्स में डिवाइड हो गई, कांकेर, बस्तर एंड दंतेवाड़ा। ये इन तीन डिस्ट्रिक्ट्स में डिवाइड हो गई। और फिर हम ये देखते हैं कि मध्य प्रदेश ही डिवाइड हो गया 2001 में, ये तीनों छत्तीसगढ़ का पार्ट बन गए। ठीक, तो यहाँ पर ये जो बस्तर डिस्ट्रिक्ट है छत्तीसगढ़ में, आज हम देखते हैं यहाँ पर नाइनटीन हंड्रेड टेन, अ, 1910 में फर्स्ट Rebellion हुई कंग-, कंगर फॉरेस्ट एरिया में। ठीक है, ये उस समय का बस्तर किंगडम था। कांकेर और बस्तर को मिलाकर यहाँ पर हम देखते हैं कि एक, अ, कंगर फॉरेस्ट वाला एरिया हुआ करता था। यहाँ पर इस कंगर फॉरेस्ट वाले एरिया में Rebellion स्टार्ट हुई। ठीक है, अब इस Rebellion में पहले हम ये देखते हैं कि यहाँ पर रहने वाले लोग कौन-कौन हैं, बस्तर डिस्ट्रिक्ट में कौन-कौन लोग रह रहे थे और इसकी जियोग्राफी कैसी थी, है ना। तो बस्तर की बात करते हैं अपन, तो ये छत्तीसगढ़ का सदर्न पार्ट है और ये किन-किन स्टेट्स के साथ बॉर्डर शेयर कर रहा है, आंध्र प्रदेश, ओडिशा एंड महाराष्ट्र, इन तीनों स्टेट्स के साथ ये बॉर्डर शेयर कर रहा है। ठीक, और ये जो बस्तर पूरा किंगडम था इसमें भी अलग-अलग एरियाज में अलग-अलग टाइप के फिजिकल फीचर्स हैं। जैसे कि जो सेंट्रल पार्ट है इस बस्तर किंगडम का वो क्या है, एक प्लेट्यू है। नॉर्थ में छत्तीसगढ़ प्लेन्स हैं और साउथ में गोदावरी प्लेन्स हैं। और एक रिवर है इंद्रावती जो ईस्ट टू वेस्ट डायरेक्शन में फ्लो होती है इस रीजन में। ठीक, तो ये इसकी जियोग्राफी है। अब यहाँ कौन-कौन से लोग रहते हैं, अलग-अलग टाइप के लोग रहते हैं और अलग-अलग भाषाएँ बोलते हैं, है ना। जैसे कि मारिया एंड मुरिया गोंड, यानी कि गोंड कम्युनिटी के लोग रहते हैं, धुरवा कम्युनिटी के लोग रहते हैं, बत्रा कम्युनिटी के लोग रहते हैं, हलबा कम्युनिटी के लोग रहते हैं। ये अलग-अलग भाषा बोलते हैं, लेकिन common custom and common beliefs हैं इनकी। भाषाएँ जरूर अलग हैं इनकी, लेकिन इनकी सोच एक जैसी है। क्या सोच है, ये लोग क्या सोच रहे थे कि हर एक विलेज को जो जमीन मिली है वो अर्थ से मिली है, और इसीलिए ये सभी लोग क्या करते थे, अर्थ से चूँकि जमीन मिली है इसके बदले में, अर्थ से जमीन मिली है इसीलिए उसके बदले में they look after the earth. कैसे? By making some offerings at each agricultural festival. जो ये खेती कर रहे हैं उस खेती से जो कुछ भी इनको मिल रहा है वो अर्थ के साथ शेयर कर रहे हैं, क्योंकि वो जो जमीन जिस पर ये खेती कर रहे हैं वो इनको अर्थ से मिली है। तो लैंग्वेज भले ही अलग हैं, लेकिन इनका कस्टम और बिलीफ्स एक जैसे हैं कि जमीन अर्थ से मिली है, लैंड अर्थ से मिला है, और इसीलिए लैंड, अ, उस लैंड के बदले में they will look after the earth by offering some, uh, things.
In agricul in every agricultural festival, है ना। तो मतलब जनरली क्या करेंगे, ये अनाज जो ये प्रोड्यूस कर रहे हैं वही अर्थ के साथ शेयर करेंगे, ठीक है। अर्थ के अलावा ये बाकी के जो नेचुरल फोर्सेस हैं उनके भी स्पिरिट की रिस्पेक्ट करते हैं ना। स्पिरिट यानी कि आत्मा, ये ये मानते हैं कि हर एक चीज में आत्मा है। तो जैसे ये कह रहे हैं कि अर्थ की एक आत्मा है, वैसे ये कह रहे हैं रिवर की, फॉरेस्ट की, माउंटेन्स की, इन सभी की आत्मा है और इस फॉरेस्ट स्पिरिट की ये रिस्पेक्ट करते हैं। हर एक परगना, जितने भी विलेजेस हैं हर एक परगना में, वो सभी इन सारे forest spirit, river spirit, mountain spirit और अर्थ के स्पिरिट की रिस्पेक्ट करते हैं, ठीक है। और हर एक विलेज को मालूम है कि उसकी बाउंड्री कहाँ तक है, ठीक है। हर एक विलेज के लोगों को क्या मालूम है कि उनकी बाउंड्रीज कहाँ तक हैं। तो वो लोकल लोग जो होते थे वो खुद ही इस विलेज की बाउंड्री के अंदर जो जो रिसोर्सेज आ रहे हैं उनका ध्यान रख रहे हैं, है ना। लोकल पीपल जितने भी नेचुरल रिसोर्सेज मिल रहे हैं उन सारे नेचुरल रिसोर्सेज को कौन ध्यान दे रहा है, ये लोकल पीपल इन चीजों पर ध्यान दे रहे हैं। इनको बाउंड्री मालूम है, इनको बाउंड्री बताने की जरूरत नहीं है। अब मान लो ये किसी दूसरे विलेज की बाउंड्री से कुछ लेना चाहते हैं तो क्या करेंगे ये, यदि ये दूसरे विलेज की बाउंड्री से कुछ लेना चाह रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल वुड्स, तो वो दूसरे विलेज से ले तो आएँगे, लेकिन उसके बदले में एक छोटी सी फीस ये पे करेंगे, एक स्मॉल फी पे करेंगे, जिसे ये क्या कहते थे, देवसरी, दंड या मन। ये सारी चीजें, ये एक सिस्टम इन्होंने बनाया हुआ है कि भाई किसी दूसरे, अ, विलेज के यदि एरिया से ये कुछ भी सामान लेकर आ रहे हैं तो उसके बदले में ये उस विलेज के लोगों को एक स्मॉल फी पे करेंगे, ठीक है। इसके अलावा ये क्या करते थे, देखो बहुत अच्छा सिस्टम इन्होंने बना रखा था कि ये हर एक विलेज जो क्या विलेज जो था वो क्या कर रहा था, एक वॉचमैन उन्होंने अपॉइंट कर रखा था उन नेचुरल रिसोर्सेज को प्रोटेक्ट करने के लिए, ठीक है। लेकिन अब ये वॉचमैन यदि उस फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट कर रहा है तो ये खुद से प्रोड्यूस नहीं कर सकता कुछ भी। तो ये कह रहे हैं कि ये वॉचमैन के लिए जो भी फूड की रिक्वायरमेंट है या अदर हाउस होल्ड थिंग्स की रिक्वायरमेंट है वो कैसे आएँगी, हर एक घर उस परगना का, उस विलेज का हर एक घर कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूट करेगा टू पे देम। कौन किसको पे कर रहे हैं, ये जो वॉचमैन है इनको पे करने के लिए हर एक परगना का हर एक घर कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूट करेगा, ठीक है। क्या चीज कंट्रीब्यूट कर रहे हैं जनरली, ग्रेन, ठीक है, क्योंकि फूड ही चाहिए मेनली, ठीक है। अब इसके अलावा हम ये देख रहे हैं कि इन्होंने आपस में डिस्कशंस करने के लिए भी एक सिस्टम बना रखा है। ये क्या करते थे, एक बिग हंट ऑर्गेनाइज करते थे।
और इस बिग हंट में हर साल हर साल एक बिग हंट होता था और इस बिग हंट में क्या होता था, जो विलेजेस के हेडमैन हैं वो इकट्ठा होते थे हर परगना के, है ना। परगना क्या है? एक क्लस्टर ऑफ विलेजेस। तो ये जो विलेज हेडमैन है वो इकट्ठा होंगे, मिलेंगे और क्या डिस्कस करेंगे? इश्यूज ऑफ कंसर्न, जो भी चीज़ों पर उनको लग रहा है कि यार ये मैटर इस पर डिस्कस किया जाना चाहिए। तो कितना डेमोक्रेटिक सिस्टम बना के रखा है देखो इन्होंने। हर साल मिलते हैं, एक बिग हंट के, बिग हंट को ऑर्गेनाइज करके ये लोग मिलते हैं, वहां पर ये सारी चीज़ें डिस्कस करते हैं, फॉरेस्ट के बारे में भी ये डिस्कस करते हैं या फॉरेस्ट से अलग जो भी इश्यूज, जो भी इश्यूज वो फेस कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल मान लीजिए किसी एक विलेज के लोगों ने दूसरे विलेज के लोगों के यहाँ से कोई सामान लिया, खासतौर से वुड ली, और उसके बदले में उन्होंने वो दंड जो उनको पे करना था वो नहीं किया, तो वो चीज़ भी यहाँ पर डिस्कस की जाएगी। ठीक है, तो ये सारी चीजें देखो कितना बढ़िया सिस्टम बना के रखा है tribals ने, है ना। अपन सोचते हैं कि tribals हैं तो बैकवर्ड हैं, देखो बैकवर्ड दिख रहे हैं क्या कहीं से? ये tribals जो हैं ये बैकवर्ड नहीं है, इन्होंने एक बहुत अच्छा सिस्टम डेवलप करके रखा था, बहुत बढ़िया लाइफ चल रही थी इनकी, लेकिन ब्रिटिशर्स ने इनकी लाइफ में इतने सारे चेंजेस ला दिए कि बेचारों को मजदूरी करने पर मजबूर कर दिया। क्यों? क्योंकि ब्रिटिशर्स को इनके रिसोर्सेस की जरूरत थी। ठीक, तो ये कंडीशन बहुत बुरी हो गई, बहुत बुरी कंडीशन में आ गए ये लोग। ठीक है, अब ये सब लोग जो है ना किस चीज से डर रहे थे मेनली? वो जो फॉरेस्ट लॉ इन्होंने बनाया उससे। अब वही फॉरेस्ट लॉ का डर इनको था। क्या हुआ, 1905 में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने एक अनाउंस किया, एक प्रपोजल दिया कि ये जो बस्तर रीजन है इसका टू थर्ड फॉरेस्ट एरिया जो है उसको रिजर्व फॉरेस्ट की कैटेगरी में ले आएंगे। टू थर्ड यानी कि 66% एरिया, 66% फॉरेस्ट कहे में कवर कर लेंगे ये रिजर्व्ड फॉरेस्ट में। अब जैसे ही रिजर्व फॉरेस्ट होगा तो शिफ्टिंग कल्टीवेशन बैन हो जाएगा, हंटिंग बैन हो जाएगी, कलेक्टिंग फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स ये सब बैन हो जाएगा। तो इसी चीज की तो चिंता है अब इन लोगों को, इसी चीज से ये लोग डर रहे हैं कि यदि ये फॉरेस्ट जो है रिजर्व फॉरेस्ट हो गया तो ना वो कल्टीवेशन कर पाएंगे, ना हंटिंग कर पाएंगे और ना ही फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स कलेक्ट कर पाएंगे। ये इनकी चिंता का विषय था। अब सारे विलेजेस में ये चिंता फैल गई है। अब ये चिंता के कारण जो लोग हैं ना डिस्कस कर रहे हैं कि यार ये हमें रहने देंगे कि नहीं रहने देंगे यहां पर। तो इसके बारे में क्या हुआ, जो फॉरेस्ट में जो विलेजेस थे, ब्रिटिश गवर्नमेंट ये कह रही कि हम कुछ लोगों को उन विलेजेस में रहना अलाउ करेंगे, लेकिन किस शर्त पर कि यदि वो फ्री में काम करें हमारे लिए, फ्री में लेबर प्रोवाइड करें फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को। किस चीज के लिए लेबर चाहिए इनको? Cutting and transporting of trees.
ठीक है, इस चीज के लिए फ्री लेबर प्रोवाइड करें, और दूसरी चीज जो फॉरेस्ट है उसको फॉरेस्ट फायर से बचाएँ, आग लगने से बचाएँ। यदि ये दो शर्तें फुलफिल कर रहे हैं तो ये कह रहे हैं कि कुछ लोगों को, कुछ विलेजर्स को वो उन विलेजेस में रहने की परमिशन देंगे। अब ये जो विलेजेस थे जिनको ये परमिशन दे रहे थे रहने की, इनको एक नाम दे दिया गया फॉरेस्ट विलेजेस। ठीक है, ये क्या कहलाने लगे, फॉरेस्ट विलेजेस। अब बाकी के लोगों का क्या, बिना किसी नोटिस के उनको डिस्प्लेस होना पड़ रहा है, कोई नोटिस नहीं है, कोई कंपनसेशन नहीं है, और इन लोगों को उनके विलेजेस से निकाल दिया गया है। ठीक, तो बहुत लंबे समय तक लोग जो हैं बहुत ज़्यादा परेशान हैं, सफ़र कर रहे हैं। क्यों सफ़र कर रहे थे? देखो अभी तो इनको निकालने की बात चल रही है, लेकिन इन tribals के ऊपर ऑलरेडी बहुत ज़्यादा रेंट लगा दिया गया था, बहुत रेंट इंक्रीज कर दिया गया था, पहले से इनने परेशान करना स्टार्ट कर दिया था, और बहुत ज़्यादा फ्री लेबर की डिमांड भी ये लोग कर रहे थे और फ्री गुड्स की डिमांड भी ये कॉलोनियल ऑफिसर्स कर रहे थे। ऑलरेडी ब्रिटिश गवर्नमेंट से बहुत ज़्यादा परेशान थे। तो किन-किन चीज़ों से परेशान हैं? हाई रेंट से परेशान है, फ्री लेबर की डिमांड से परेशान है, फ्री ऑफ कॉस्ट इनको जो फॉरेस्ट प्रोडक्ट चाहिए उनसे परेशान है, और अब इनको यहाँ से फॉरेस्ट से निकाला जा रहा है without any notice, without any compensation. और जब ये कहा कि भैया रिजर्वेशन होगा फॉरेस्ट का, तो और ज्यादा परेशानी है। इसी बीच क्या हुआ, जब ये रिजर्वेशन की बात हो रही है, टू नाइनटीन जीरो फाइव में रिजर्वेशन की बात हो रही है कि टू थर्ड फॉरेस्ट रिजर्व करेंगे, उसी बीच में क्या हुआ, 1905 से, अ, से 10 के बीच में एक बार क्या हो गया, 1907 1908 में फेमाइन की कंडीशन आ गई। इसके पहले एक और बार फेमाइन आ गई थी 89 से नाइनटीन हंड्रेड, नाइन, 1899 से 1900 के बीच में भी फेमाइन की सिचुएशन थी। तो एक फेमाइन ये झेल गए, फिर दोबारा क्या हुआ, अ, एक अनाउंसमेंट हो चुका है कि टू थर्ड फॉरेस्ट को रिजर्व करेंगे, उसी बीच एक और फेमाइन आ गई और फिर फाइनली रिजर्वेशन स्टार्ट कर दिया इन्होंने। तो ये रिजर्वेशन जो था ना, ये वो आखिरी जो कहते हैं ना आखिरी हथौड़ा था जिसको ये अब सह नहीं पा रहे हैं, और यहाँ से Rebellion की शुरुआत हो जाती है। ठीक है, अब जो विलेजर्स हैं, फॉरेस्ट में रहने वाले जो लोग हैं, वो आपस में चर्चा कर रहे हैं कि सब लोग मिलकर ब्रिटिशर्स के खिलाफ लड़ते हैं। अब एक दूसरे को आपस में मिलाने के लिए क्या है, कुछ मैसेजेस ये सीक्रेटली भेज रहे हैं। कैसे कैसे ये मैसेजेस भेज रहे हैं उसके बारे में अब हम जरा चर्चा करते हैं। ठीक है, तो इसकी शुरुआत कैसे होती है, जो लीडर्स होते हैं उनसे, है ना। तो हर एक विलेज में हम जानते थे कि विलेज काउंसिल है, हेडमैन है। तो ये जो विलेज हेडमैन है ना, ये जहाँ भी मिल रहे हैं, या विलेज में जो प्रीस्ट है, ये लोग जहाँ भी मिल रहे हैं, चाहे वो विलेज काउंसिल हो या बाजार हो, वहाँ सभी जगहों पर क्या डिस्कस कर रहे हैं ये लोग, Rebellion के बारे में ही डिस्कस कर रहे हैं।
ठीक है, अब इनिशिएटिव किसने लिया? इनिशिएटिव लिया धुरवा कम्युनिटी ने, जो कहां रहती थी? कंगर फॉरेस्ट में। ठीक है, यहां पर सबसे पहले रिजर्वेशन हुआ फॉरेस्ट का। ठीक है, कंगर फॉरेस्ट जो एरिया है यहां पर धुरवा कम्युनिटी रह रही है, रह रही है और यहीं पर सबसे पहले रिजर्वेशन स्टार्ट हुआ। ठीक है, तो हालांकि यहां इनका कोई एक सिंगल लीडर था ऐसा कुछ भी नहीं अपन को पता चलता, लेकिन ज्यादातर लोग जिस लीडर की बात करते हैं वो है गुंडाधुर। ठीक है, एक विलेज था नेथनार विलेज जिसमें ये रहते थे और इनका नाम था गुंडाधुर। धुरवा कम्युनिटी के हैं इसीलिए धुर। ठीक है, तो गुंडाधुर जो है इनका नाम इस मूवमेंट में बार-बार लिया जाता है, जिन्होंने इस मूवमेंट को लीड किया। अब कैसे लोगों को इकट्ठा किया इन्होंने? 1910 में जब ये Rebellion स्टार्ट हुई, कैसे स्टार्ट हुई? लोग सीक्रेट मैसेजेस कैसे भेज रहे हैं? मैंगो बॉक्स भेज रहे हैं, है ना, lump of earth, chillies and arrows, ये सारी चीजें सर्कुलेट हो रही हैं। और इनका मीनिंग क्या था इनके सर्कुलेशन का? इनके सर्कुलेशन का मीनिंग ये था कि भाई आप सभी लोग आइए और ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट जो हम ये Rebellion कर रहे हैं उसमें जुड़ जाइए, है ना। तो ये क्या था? Message inviting villagers to rebel against the British. क्या था मैसेज? ये, ये चीजें भेजना ही मैसेज था। ठीक है, ये चीजें यदि किसी एक पर एक विलेज से दूसरे विलेज के लोगों के पास जा रही हैं या एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को ये चीजें भेज रहा है तो वो Rebellion में शामिल होने के लिए उनको मना रहा है। ठीक है, तो हर एक विलेज जो है वो कंट्रीब्यूट कर रहा है इसमें, कुछ ना कुछ उसने इस Rebellion में कंट्रीब्यूट किया है ना। तो जो भी एक्सपेंसेस आए वो किसी एक व्यक्ति पर नहीं आए, क्योंकि Rebellion के लिए खर्चा तो लगता है, है ना। तो ऐसा नहीं है कि कोई एक विलेज के लोग या कोई एक व्यक्ति खर्चा कर रहा हो। उस कंगर फॉरेस्ट में रहने वाले जितने भी लोग थे, जो, जो भी विलेजेस थे, हर विलेज के लोग जो हैं वो कंट्रीब्यूट कर रहे थे इसके एक्सपेंसेस बियर करने में। अब Rebellion में हुआ क्या? Rebellion में बाजार पर अटैक किया गया, बाजार लूटे जा रहे हैं। जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स थे उनके घरों पर, ट्रेडर्स के घरों पर, इन पर अटैक किया जा रहा है, स्कूल्स पर, पुलिस स्टेशंस पर अटैक करके इनको जलाया जा रहा है और इनकी रॉबरी की जा रही है, है ना। और जहां जहां पर इनको ग्रेन्स मिले, जहां होर्डिंग करके रखी है लोगों ने, उन ग्रेन्स को इनने लूट लिया और रीडिस्ट्रीब्यूट कर दिया लोगों के बीच में। ठीक है, तो Rebellion में ये सब हो रहा है, ये एक आर्म्ड Rebellion है, है। अब देखिए भाई, ये जो भी अटैक्स हो रहे हैं ये किस पर हो रहे हैं? उन लोगों पर ये अटैक्स हो रहे हैं जो किसी ना किसी तरीके से कॉलोनियल स्टेट से एसोसिएटेड हैं या इन्होंने जो ऑपरेसिव लॉ बनाए हैं इस ऑपरेसिव लॉ से एसोसिएटेड हैं। अब अटैक बहुत तेजी से हुआ, बहुत लंबा चौड़ा अटैक था ये। ये कैसे पता चलता है कि एक विलियम वार्ड नाम के एक मिशनरी थे, इन्होंने कुछ लिखा उस Rebellion के बारे में जिससे हमें पता चलता है कि कितना बड़ा Rebellion था ये, और चूंकि बड़ा Rebellion था इसीलिए तो हम इसके बारे में पढ़ रहे हैं, है ना। तो क्या लिखा उन्होंने, from all the directions came streaming into Jagdalpur. सारे लोग जो इधर उधर से आ रहे थे जगदलपुर में, तो ये विलियम वार्ड जगदलपुर में है और वहां पर ये लिख रहे हैं कि कौन कौन आ रहा है, police, merchants, forest peons, school, uh, school masters and emigrants. ये सब लोग जो बस्तर रीजन में इधर उधर फैले हुए थे, ये सब लोग जब Rebellion हो रही थी, tribals इनके ऊपर अटैक कर रहे थे, तो ये सब कहाँ पहुंच रहे थे, जगदलपुर पहुंच रहे थे। ठीक है, अब देखो ब्रिटिश गवर्नमेंट शांत तो नहीं रहने वाली। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने क्या किया, इन ट्रुप्स, इनको, इन, इस Rebellion को सप्रेस करने के लिए इन्होंने ट्रुप्स भेजे। ठीक है, अब जैसे ट्रुप्स आए, इनके पास हथियार हैं, बंदूकें हैं ना, हमारे जो रिबेल करने वाले लोग थे उनके पास हथियार नहीं है, बंदूकें नहीं है इस तरीके की, है ना। तो इन्होंने क्या किया, जो लीडर्स थे इनके tribals के, उन्होंने निगोशिएट करने की कोशिश की कि बातचीत करके हम बात खत्म कर देते हैं, लेकिन ब्रिटिशर्स इसके लिए तैयार नहीं हुए। इन्होंने इन लोगों को सराउंड कर लिया, घेर लिया उनके कैंप को और उनके ऊपर फायरिंग स्टार्ट कर दी। अब फायरिंग स्टार्ट कर दी, मार्च कर रहे हैं, विलेजेस में एंटर हो रहे हैं, जो भी इनको मिल रहा है जिन्होंने Rebellion में पार्टिसिपेट किया है उनको मार रहे हैं, फ्लॉगिंग की जा रही है, उन्हें मार रहे हैं उनको, है ना, और उनको पनिश किया जा रहा है। और ये जो Rebellion, जितनों भी, जितने लोगों ने भी इस Rebellion में पार्टिसिपेट किया है उनकी कंडीशन बहुत खराब है। कई लोगों को विलेजेस छोड़कर भागना पड़ा, बहुत सारे विलेजेस जो थे वो खाली हो गए क्योंकि लोग वहां से छोड़कर जंगलों में भाग गए। मजबूरी है, अब भागेंगे नहीं वहां से तो ब्रिटिशर्स के पास क्या है, बंदूकें हैं, और ये जो है ना इनको तड़पाएंगे ज्यादा, है ना, इसीलिए अब इनको भागना जरूरी है वहां से, है ना, क्योंकि ये ब्रिटिशर्स के लिए क्या एक सम्मान की बात हो गई, प्राइड की बात है ये उनके कि ये जो tribals हैं, अपन देखते हैं ना कई सारी मूवीज में भी दिखाते हैं कि ब्रिटिशर्स के लिए tribals की जान की कीमत बंदूक की गोली से कम थी, है ना। तो don't waste your bullet on them, है ना, तो बुलेट्स का यूज नहीं कर रहे हैं, ऐसे ही मार डाल रहे हैं उनको तड़पा तड़पा के, है ना। तो ये कंडीशन है tribals की ड्यूरिंग ब्रिटिश रूल। तो बहुत सारे लोगों को छोड़कर भागना पड़ा, उनको मारा जा रहा है, पीटा जा रहा है, है ना। हालांकि ये लोग कभी भी गुंडाधुर को नहीं पकड़ पाए, लेकिन इस Rebellion का एक फायदा जरूर हुआ, है ना। गुंडाधुर को नहीं पकड़ पाए, Rebellion हुई, Rebellion तीन महीने में लग गए इनको ये Rebellion सप्रेस करने में और उस रीजन पर वापस से कंट्रोल एस्टेब्लिश करने में। लेकिन इसका फायदा क्या हुआ, ये जो रिजर्वेशन था वो टेम्परेरीली सस्पेंड कर दिया गया, फॉरेस्ट का रिजर्वेशन। और जो एरिया प्रपोज्ड था रिजर्वेशन के लिए, कितना एरिया प्रपोज था, टू थर्ड, उसको घटाकर आधा कर दिया गया, रिड्यूस टू रफली हाफ, यानी कि 66% की जगह 33% के आसपास एरिया जो है वो रिजर्व किया जाएगा। ठीक, ये कंडीशन थी इनकी tribals की। अब अपन सोचते हैं कि यार इंडिपेंडेंस के बाद इनकी कंडीशन इंप्रूव हुई होगी, ऐसा नहीं है। इनकी स्टोरी यहाँ ख़त्म नहीं होती है। इंडिपेंडेंस के बाद भी इवन हमारे जो इंडिपेंडेंट India की गवर्नमेंट थी उन्होंने भी tribals पर उतना फोकस नहीं किया, और जो ब्रिटिश गवर्नमेंट की प्रैक्टिस थी keeping people out of the forest and reserving these forest and, uh, forest for industrial and industrial use, ठीक है, ये कंडीशन कंटिन्यू रही इवन आफ्टर इंडिपेंडेंस, है ना। हम देखते हैं कि कई सारे tribals हैं, ट्राइबल कम्युनिटीज हैं जिनको उनके लैंड से डिस्प्लेस कर दिया गया इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स गेन करने के लिए या इंडस्ट्रीज स्टैब्लिश करने के लिए, है ना। जैसे इसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है 1970s का, देखो बहुत पुरानी बात नहीं है। 1970s में वर्ल्ड बैंक ने क्या प्रपोजल दिया इंडियन गवर्नमेंट को कि 4600 हेक्टेयर्स में जो एक नेचुरल साल फॉरेस्ट है, इस नेचुरल साल फॉरेस्ट को रिप्लेस कर दिया रिप्लेस कर दिया जाए ट्रॉपिकल पाइन से। क्यों? क्योंकि जो ट्रॉपिकल पाइन है ये पल्प प्रोवाइड कराएगा फॉर पेपर इंडस्ट्री। ये प्रपोजल था। ये प्रपोजल को बहुत ज्यादा अपोज किया हमारे जो लोकल लोग थे, लोकल एनवायरमेंटलिस्ट थे, इन लोगों ने इस प्रोजेक्ट को बहुत ज्यादा अपोज किया, तब जाकर ये ये जो प्रोजेक्ट है ये बंद हुआ। अदरवाइज हम देख रहे हैं इंडिपेंडेंस के बाद भी tribals की कंडीशन इंप्रूव नहीं हुई। ये तो बात हो गई India की, लेकिन हम एक और कंडीशन, एक और कंट्री को एग्जाम्पल को लेकर ये समझते हैं कि tribals की कंडीशन क्या थी, और वो एग्जाम्पल है इंडोनेशिया में जावा आइलैंड्स का। ठीक है, जावा आज के समय में राइस प्रोडक्शन के लिए फेमस है, लेकिन एक समय ऐसा था जब इस आइलैंड का ज्यादातर एरिया कैसे कवर्ड था, फॉरेस्ट से कवर्ड था। ठीक है, अब जैसे India में कॉलोनियल पावर एस्टेब्लिश हुई, वैसे ही इंडोनेशिया में भी कॉलोनियल पावर एस्टेब्लिश हुई। India में कॉलोनियल पावर कौन है? ब्रिटिश, और इंडोनेशिया में डच। डच कम्युनिटी के लोग इंडोनेशिया पर रूल कर रहे थे, और जैसे India में ब्रिटिश, ब्रिटिशर्स ने फॉरेस्ट लॉ बनाए, वैसे ही फॉरेस्ट लॉ फॉरेस्ट को कंट्रोल करने के लिए डच कम्युनिटी के लोगों ने इंडोनेशिया में बनाए। ठीक है, अब इसके बारे में अपन को पढ़ना है डिटेल में, लेकिन थोड़ा सा जावा के बारे में और जानकारी गेन कर लेते हैं कि जावा की कंडीशन क्या है। ठीक है, जावा आइलैंड्स की कंडीशन देख लेते हैं कि जब यहां पर फॉरेस्ट मैनेजमेंट स्टार्ट हुआ उसके पहले जावा में हमने देखा 1600 में पॉपुलेशन साइज क्या था यहाँ का, 3.4 million people lived in Java in 1600।
ठीक है, जावा में भी इनने जो डच कम्युनिटी के लोग थे इन्होंने क्या किया, फॉरेस्ट मैनेजमेंट स्टार्ट किया। और इनको भी फॉरेस्ट मैनेजमेंट क्यों कर रहे हैं, सेम रीजन है, शिप बिल्डिंग के लिए और रेलवेज के लिए इनको टिम्बर चाहिए था, है ना। तो उसी चीज के लिए इन्होंने फॉरेस्ट मैनेजमेंट स्टार्ट किया। ठीक है, तो बहुत सारे लोग जो यहाँ रह रहे थे, बहुत सारे tribals भी थे, बहुत सारे कल्टीवेटर्स भी थे, है ना। बहुत सारे फर्टाइल ऐसे प्लेन्स थे जहां पर कई सारी कम्युनिटीज रह रही थी और कई सारी कम्युनिटीज माउंटेन्स में रह रही थी और शिफ्टिंग कल्टीवेशन परफॉर्म कर रही थी। ठीक है, ये जावा की कंडीशन है। ठीक, अब जावा आइलैंड्स में एक पर्टिकुलर कम्युनिटी के बारे में हमको पढ़ना है, वुड कटर्स ऑफ जावा, जो थे कलंग्स। कलंग्स, कलंग्स ऑफ जावा, ये एक वुड कटर्स की कम्युनिटी थी, स्किल्ड फॉरेस्ट कटर्स हैं ये, है ना, स्किल्स है इनके पास, ये स्किल्ड फॉरेस्ट कटर्स हैं और ये शिफ्टिंग कल्टीवेशन भी परफॉर्म करते थे। अब इनकी इंपॉर्टेंस हम इस बात से समझ सकते हैं कि जब यहां पर जो किंगडम था जावा आइलैंड्स पर, उस किंगडम का नाम था माताराम किंगडम। ठीक है, माताराम किंगडम ऑफ जावा, ये जो किंगडम था ये डिवाइड हुआ 1755 में। ठीक है, दो भाइयों में डिवाइड हो गया ये। अब इस बात से हमें इस कम्युनिटी की इंपॉर्टेंस समझ में आती है कि जब ये किंगडम डिवाइड हुआ तो ये जो कलंग फैमिलीज थी इनका टोटल नंबर था 6000। तो ये कलंग फैमिलीज इक्वली डिवाइड की गई दोनों किंगडम्स के बीच में। ऐसा क्यों? क्योंकि यदि ये कम्युनिटी नहीं है तो किंग अपना पैलेस ही नहीं बना सकता, क्योंकि टी का हार्वेस्ट कैसे करना है, कौन सा टी का हार्वेस्ट करना है, ये किसको मालूम था? वुड कटर्स ऑफ जावा यानी कि कलंग कम्युनिटी को। तो किंग को यदि अपना पैलेस बनाना है तो उसको कौन चाहिए? कलंग्स ऑफ जावा। इनके बिना नहीं हो सकता। तो जब डच कम्युनिटी ने अपना रूल एस्टेब्लिश कर लिया जावा ने, जावा आइलैंड्स में, तो इन्होंने एटीन सेंचुरी में ये कोशिश की कि ये जो कलंग्स हैं ये इनके अंडर काम करें, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। Kalangs refused to work under Dutch community और we can say Dutch colonial government, और उन्होंने रिवोल्ट किया। कब? 1770 में इन्होंने रेजिस्ट किया। कैसे रेजिस्ट किया? एक फोर्ट था डच कम्युनिटी का, जोआना फोर्ट, इस फोर्ट पर इन्होंने अटैक कर दिया 1770 में। हालांकि ये अपराइजिंग सक्सेसफुल नहीं रही, इस अपराइजिंग को सप्रेस कर दिया गया। ठीक है, तो लेकिन यहां पर इतना समझ में आ गया है कि भाई जो लोग हैं ना वो इतनी आसानी से हार मानने वाले नहीं है, वो फॉरेन पावर के रूल को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। ठीक है, अब देखो यहां पर लेकिन डच कम्युनिटी के लोगों को क्या चाहिए? फॉरेस्ट टिम्बर चाहिए। काय के लिए चाहिए? रेलवे के लिए चाहिए और शिप बिल्डिंग के लिए चाहिए। तो इन्होंने भी फॉरेस्ट मैनेजमेंट स्टार्ट किया। जैसे हमारे यहाँ साइंटिफिक फॉरेस्ट्री स्टार्ट हुई वैसे ही यहाँ पर भी, क्योंकि इनको समझ में आ गया है कि अब इनको टेरिटरी अकेले को कंट्रोल नहीं करना है, लोगों को भी कंट्रोल करना है। जैसे हमारे यहाँ था ना, डाइट्रिच ब्रांडिस को बुलाया, क्यों?
लोगों को भी कंट्रोल करना था कि कहीं वो फॉरेस्ट का यूज ना कर लें, ऐसे यहाँ पर भी लोगों को कंट्रोल करना है ताकि डच लोग जो हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा फॉरेस्ट का यूज़ कर सकें, लोकल लोग ना कर सकें। तो यहाँ पर भी क्या इनेक्ट किया गया, फॉरेस्ट लॉ। अब ये फॉरेस्ट लॉ बनेंगे तो क्या होगा, फिर से वही restricting villages across the forest. यहाँ पर भी विलेजर्स जो रह रहे हैं फॉरेस्ट में, उनकी फॉरेस्ट में एंट्री इन्होंने बैन कर दी ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कौन यूज़ कर सकें, डच कम्युनिटी के लोग यूज़ कर सकें, है ना। तो इनका मेन पर्पस क्या था, making river boats, construction of houses and only from specific forest areas under supervision. ये स्पेसिफिक एरियाज इन्होंने फिक्स कर दिए बिल्कुल कि यहीं से ये पेड़ काटे जाएँगे, काय के लिए काटे जाएँगे, बोट्स बनाने के लिए, हाउसेस कंस्ट्रक्ट करने के लिए, रेलवे Sleepers के लिए अलग है, शिप बिल्डिंग के लिए अलग है। तो इन्होंने स्पेसिफिक पर्पस भी बता दिए, ठीक है, कि ये स्पेसिफिक पर्पस क्या है और कहां से उसके लिए पेड़ काटे जाएँगे, और सुपरविजन भी रहेगा गवर्नमेंट का, बिना गवर्नमेंट सुपरविजन के नहीं होगा। यदि कोई बिना गवर्नमेंट सुपरविजन के या बिना गवर्नमेंट की परमिशन के पेड़ काटता हुआ पाया गया तो उसको पनिश किया जाएगा, ठीक है। अब फॉरेस्ट लॉ है तो यहाँ पर भी सारी चीजें बैन हो गई, मतलब कि ग्रेजिंग नहीं करा सकते, ठीक है। जैसे यहाँ पर बात कर रहे हैं कि ये जो यंग स्टैंड्स हैं, है ना, यंग स्टैंड्स मतलब छोटे-छोटे से प्लांट्स हैं, उनकी ग्रेजिंग नहीं करा सकते विलेजर्स, क्योंकि वही आगे चल के टिम्बर बनेंगे। अपना जो ट्रांसपोर्टेशन का जो परमिट हुआ होने लगा, ट्रांसपोर्टेशन के परमिट के बिना वो वुड एक जगह से दूसरी जगह नहीं ले जा सकते। और सबसे बड़ी चीज़, अपने हॉर्स कार्ट्स या कैटल के साथ वो फॉरेस्ट में जो रोड्स हैं उन पर भी ट्रैवल नहीं कर सकते। इनका ये कहना था कि यदि हॉर्स कार्ट लेकर जा रहे हो या कैटल्स के साथ जा रहे हो तो जो यंग शूट्स हैं, है ना, वो क्या हो जाएँगे, डिस्ट्रॉय हो जाएँगे, ठीक है। और फिर उनको जो टिम्बर चाहिए वो टिम्बर नहीं मिल पाएगा, ठीक। तो ये जो शिप बिल्डिंग, रेलवेज, इन सब के लिए जो इनको टिम्बर चाहिए है वो नहीं मिल पाएगा, इसीलिए इन फॉरेस्ट के लोगों का उन्होंने ट्रैवल करना, कहाँ ट्रैवल करना, फॉरेस्ट एरिया में ट्रैवल करना, फॉरेस्ट रोड्स पर ट्रैवल करना भी बैन करवा दिया, ठीक है। अब देखो कितना सारा फॉरेस्ट काटा जा रहा है, इसको समझने के लिए एक देखते हैं कि 1882 में two lakh eighty thousand sleepers export किए गए अकेले जावा से। अब ये दो लाख अस्सी हजार Sleepers बनाने के लिए कितने सारे पेड़ काटने पड़े होंगे इनको, है ना। अब देखो पेड़ तो काटना है, लेकिन पेड़ काटने के लिए क्या चाहिए इनको, लेबर, ठीक है। बिना लेबर के खुद से तो करेंगे नहीं। अब लेबर मिलना बड़ा मुश्किल है, तो इन्होंने क्या किया भाई, लेबर की रिक्वायरमेंट फुलफिल करने के लिए इन्होंने एक सिस्टम बनाया। क्या सिस्टम बनाया कि पहले तो इन्होंने क्या किया, जो, अ, लोग, अ, फॉरेस्ट एरिया में रह रहे हैं उन पर रेंट लगा दिया कि आपको यहाँ रहना है तो रेंट देना पड़ेगा।
ठीक है। और यदि रेंट से बचना चाह रहे हो, एग्जेम्पशन चाह रहे हो इस रेंट से, कुछ लोगों को बोल रहे हैं कि एग्जेम्प्ट करेंगे, लेकिन वो क्या कह रहे हैं फिर उसके लिए बदले में कलेक्टिवली वर्क प्रोवाइड कराना पड़ेगा, लेबर प्रोवाइड कराना पड़ेगी, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। और साथ में बफेलोस प्रोवाइड करानी पड़ेंगी, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। क्यों? क्योंकि इनको ट्रीज काटना है और उसको ट्रांसपोर्ट करना है, और इसके लिए बफेलोस चाहिए, क्योंकि उधर पे अभी रेलवे नेटवर्क इतना डेवलप नहीं था और फॉरेस्ट से लेकर आना है ट्रीज को, तो ट्रांसपोर्ट लॉग्स वगैरह ट्रांसपोर्ट करने के लिए, Sleepers प्रिपेयर करने के लिए, इन सब चीज़ों के लिए ये लेबर चाहिए और इनकी बफेलोस चाहिए, ठीक। तो क्या किया इन्होंने, रेंट लगा दिया। रेंट या टैक्स कुछ भी कह सकते हैं, बट चूंकि इसको रेंट वर्ड यूज किया है तो अपन रेंट ही लिखते हैं, है ना। तो ये जो रेंट लगाने वाला सिस्टम था, इससे फ्री करने के लिए जो सिस्टम बनाया कि यदि फ्री लेबर और बफेलो प्रोवाइड करा रहे हो तो आपको फॉरेस्ट में रहने देंगे बिना किसी, बिना किसी रेंट के। इस सिस्टम को इन्होंने एक नाम दे दिया ब्लैंड ऑन्ग डेस्टाइन सिस्टम। क्या बोल रहे हैं इसको? ब्लैंड ऑन्ग डेस्टाइन सिस्टम। क्या है ये ब्लैंड ऑन्ग डेस्टाइन सिस्टम? कि यदि फॉरेस्ट में रहना है, बिना रेंट दिए रहना है, तो फ्री ऑफ कॉस्ट लेबर और बफेलो प्रोवाइड करानी पड़ेंगी, ठीक है। लेबर का के लिए चाहिए पेड़ काटने के लिए और उनको लॉग्स में कन्वर्ट करने के लिए, और बफेलो का के लिए चाहिए उन लॉग्स को ट्रांसपोर्ट करने के लिए, ठीक है। बाद में क्या हुआ, ये सिस्टम और बदल दिया गया, इस ब्लैंड ब्लैंड ऑन्ग डेस्टाइन सिस्टम को चेंज कर दिया गया। ये कह रहे हैं रेंट से एग्जेम्पशन देने की जगह अब ये क्या कह रहे हैं, हम आपको वेजेस प्रोवाइड करेंगे, स्मॉल वेजेस दे दे रहे हैं, रेंट तो लेंगे, रेंट नहीं छोड़ेंगे। अब हम कह रहे हैं कि हम आपको स्मॉल वेजेस प्रोवाइड करा देंगे, इन वेजेस के बदले आपको हमारे लिए काम करना होगा, और लेकिन ये जो फॉरेस्ट में कल्टीवेशन करने का जो राइट है ये नहीं मिलेगा, आप वहां खेती नहीं कर सकते। तो ये जो राइट था ये अभी भी रिस्ट्रिक्टेड ही था। सिस्टम अब बदल दिया है, रेंट से फ्री नहीं कर रहे हैं इनको, बल्कि उसकी जगह वेजेस दे दे रहे हैं, और वो वेजेस जो ये दे रहे हैं वो रेंट के फॉर्म में वापस ले लेंगे, ठीक है। अब यहां भी Rebellion होगा, तो यहां हम देखते हैं कि जैसे हमने बस्तर रीजन की बात करी और वहां पर गुंडाधुर की बात करी, यहां पर कौन रिबेल कर रहे हैं 1890 में? सुरिंतको सैमिन, ठीक है। इनके विलेज का नाम क्या था? रेंडुब्लाटुंग विलेज, ठीक है ना। क्या नाम है भाई? रेंडुब्लाटुंग विलेज, याद रखना ये नाम, ठीक है। इस गांव में रहने वाले थे सुरिंतको सैमिन, और ये क्या थे? टीक फॉरेस्ट, ये जो विलेज था ये टीक फॉरेस्ट विलेज था, मतलब इसके आसपास टीक मिल रहा है बहुत अच्छी क्वालिटी का, ठीक है। अब ये क्वेश्चन कर रहे हैं, क्या क्वेश्चन कर रहे हैं कि भाई जब ये जमीन तुमने नहीं दी है तो तुम इसके ओनर कैसे हो सकते हो? ये किससे क्वेश्चन कर रहे हैं? Colonial government से, है ना। तो ओनरशिप ऑफ फॉरेस्ट पर क्वेश्चनिंग करना स्टार्ट किया इन्होंने। ये कह रहे हैं state had not created the wind, water, earth and wood. इनमें से कोई भी चीज स्टेट ने इनमें से कोई भी चीज स्टेट ने क्रिएट नहीं की है, तो फिर ये जो स्टेट है वो इसकी ओनर कैसे हो सकती है? ये इनका सवाल था कि जब आपने बनाया नहीं, सब कुछ नेचर ने बनाया है, तो आप इसके ओनर कैसे हो सकते हैं? और इसीलिए इन्होंने अपोज करना स्टार्ट किया। ठीक है, अब ये जो अपोज कर रहे हैं, इनका एक मूवमेंट स्टार्ट हो गया और बहुत वाइड स्प्रेड मूवमेंट हुआ इसका। और इसमें इनकी हेल्प किसने की? इनके सन इन लॉज ने। ये मूवमेंट को ऑर्गेनाइज करने में हेल्प कर रहे हैं सन इन लॉज इनके। एंड बाय 1907 3000 फैमिलीज ऐसी थी जो सुरिंतको सैमिन के आइडियाज को फॉलो कर रही थी। ठीक है, अब ये जो सैमिन के जो फॉलोअर्स हैं ये कैसे प्रोटेस्ट कर रहे हैं? वो जब उनके प्रोटेस्ट करने का तरीका भी यूनिक है ना, कैसे कर रहे हैं? By laying down on their land. Laying down on land मतलब लेट गए। कब लेट गए? जैसे ही कोई डच कम, डच कम्युनिटी के लोग उनके पास आ रहे हैं सर्वे करने के लिए, उनकी जमीन का सर्वे करने के लिए, तो वो ऐसे सर्वे नहीं करने देते, सब लेट जाते थे। ठीक है, और इसके अलावा कई लोग कैसे प्रोटेस्ट कर रहे थे? They refuse to pay taxes और फाइन और परफॉर्म लेबर। कुछ लोग क्या कर रहे हैं, सर्वे नहीं करने दे रहे, और कुछ लोग क्या कर रहे हैं, वो कह रहे हैं हम ना टैक्स पे करेंगे, ना फाइन पे करेंगे और ना फ्री लेबर प्रोवाइड करेंगे। इस तरीके से लोगों ने अपोज करना स्टार्ट कर दिया। ठीक, तो जैसे India में Rebellion हुआ वैसे ही जावा में भी Rebellion हुआ। ठीक है, अब ये जो फॉरेस्ट है दुनिया भर में, इस पर वॉर्स का बहुत बड़ा इंपैक्ट हुआ। तो ये जो वॉर्स हैं, इसका Deforestation पर क्या इंपैक्ट है, कितना तेजी से Deforestation हुआ वॉर्स के कारण, अब इस पर चर्चा करते हैं। ठीक है, तो जो first and second world war है, बहुत मेजर इंपैक्ट रहा इसका Deforestation पर। कैसे देखें, सबसे पहले India की बात करते हैं कि India में जो भी वर्किंग प्लान्स बनाए हुए थे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने, वो सारे वर्किंग, वर्किंग प्लान्स जो हैं वो अबेंडन कर दिए, छोड़ दिए और रेक-, रेकलेसली फॉरेस्ट को कट कर रहे हैं। ठीक है, फ्रीली फॉरेस्ट को कट किया जा रहा है। ब्रिटिशर्स जो हैं वो फॉरेस्ट काट रहे हैं क्योंकि इनकी टिम्बर की रिक्वायरमेंट फुलफिल नहीं हो पा रही थी। तो सारे वर्किंग प्लान्स को एक तरफ रख दिया गया और फॉरेस्ट को तेजी से काटना स्टार्ट किया। सेम कंडीशन आई जावा में। जावा में तो कंडीशन और खराब हो गई। क्यों खराब हो गई? क्योंकि वहां पर जापानीज लोग कब्जा करने पहुंच गए थे। तो जापानीज कब्जा करते उससे पहले इन्होंने क्या किया, एक पॉलिसी अडॉप्ट करी जिसको हम कहते हैं स्क्रॉच्ड अर्थ पॉलिसी। ये क्या है ये पॉलिसी? भाई ये जो डच कम्युनिटी के लोग हैं, इन्होंने ऑलरेडी जावा में जो फॉरेस्ट था, बहुत बड़े फॉरेस्ट एरिया को क्लियर करके वहां पर सौ मिल्स लगाई थी, बहुत सारे लॉग्स ऑलरेडी उन्होंने बना के रखे हुए थे। अब इनको समझ में आ गया था कि जापानीज लोग इन पर कब्जा करने वाले हैं। तो इनने क्या किया, वो सौ मिल्स को डिस्ट्रॉय करना स्टार्ट कर दिया और वो जो लॉग्स पड़े हुए थे उनको जलाना स्टार्ट, स्टार्ट कर दिया। इसी को हम क्या कहते हैं, स्क्रॉच्ड अर्थ पॉलिसी।
ठीक है, तो, <coughs> तो destroyed sawmills and burning huge piles of giant teak logs. ठीक है, ऐसा क्यों कर रहे हैं? ताकि जापानीज लोगों को ये ना मिल जाए, इनको पहले से बना बनाया टिम्बर मिल जाएगा तो वो उसका यूज कर लेंगे, है ना। तो दुश्मन कहीं इसका यूज ना कर ले, इसीलिए उन्होंने ये सब बर्बाद करना चालू कर दिया। नुकसान किसका हो रहा है इससे? वहाँ के लोगों का। लेकिन जापान ने कब्जा तो कर लिया, अब ये तो है नहीं कि इनने नहीं छोड़ा तो वो यूज नहीं करेंगे, उनने नहीं छोड़ा तो भी क्या हुआ, जापान जो है अब वो एक्सप्लॉइट कर रहा था यहाँ के फॉरेस्ट को। वहाँ के लोगों को, जो विलेजर्स थे, उनको ज़बरदस्ती फोर्स किया जा रहा है कि वो पेड़ काटें और इनके लिए टिम्बर प्रोवाइड करें। जापानीज आर्मी के लिए टिम्बर प्रोवाइड करने के लिए ज़बरदस्ती यहाँ के विलेजर्स को फोर्स किया जा रहा है। ठीक, अब देखो इसका एक पॉजिटिव इंपैक्ट क्या हुआ, और एक उसको हम पॉजिटिव भी कह सकते हैं, नेगेटिव भी कह सकते हैं, कि जब ये फॉरेस्ट क्लियर हो रहा था तो उन एरियाज में रहने वाले जो कल्टीवेटर्स की कम्युनिटीज थी उनने इसका फायदा उठाया, चूँकि फॉरेस्ट क्लियर हो चुका है, आर्मी उस पर ध्यान दे नहीं रही है खाली जगह पर, उसको तो और फॉरेस्ट चाहिए तो वो आगे बढ़ गए हैं, दूसरी जगह पर फॉरेस्ट क्लियर कर रहे हैं। तो जो खाली जगह पड़ी हुई है उसको इन्होंने यूज किया अपना कल्टीवेशन एक्सपेंड करने के लिए। मतलब फॉरेस्ट की जो जमीन थी, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की जो जमीन थी, वो अब किस चीज के लिए यूज होने लगी? कल्टीवेशन के लिए। अब वॉर खत्म हुई, जापानीज लोगों का कब्जा खत्म हो गया, वापस से डच कम्युनिटी ने कब्जा कर लिया। अब ये चाह रहे हैं कि जो इंडोनेशिया के जो फॉरेस्ट हैं उन पर वापस से इनका कब्जा हो जाए, तो ये बहुत डिफिकल्ट है। क्यों? क्योंकि यहाँ कल्टीवेशन स्टार्ट हो चुका है। सेम कंडीशन India में है। India में अभी जो लोग हैं उन्होंने एग्रीकल्चरल नीड्स उनकी बढ़ चुकी हैं और इसीलिए उन्होंने भी कल्टीवेशन करना स्टार्ट कर दिया फॉरेस्ट लैंड पर, और इसके कारण कॉन्फ्लिक्ट होने लगे किस किस के बीच में? फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के बीच में और लोगों के बीच में, क्योंकि फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कंट्रोल करना चाह रहा था जमीन को और लोगों को एक्सक्लूड करना चाह रहा था। लेकिन ये जो लोग हैं जो खेती करने लगे हैं वो इतनी आसानी से वहाँ से हटेंगे नहीं। ठीक, अब आज़ादी मिल चुकी है, वॉर्स खत्म हो चुकी हैं, है ना। तो आज़ादी के बाद क्या हो रहा है, किस तरीके से फॉरेस्ट को मैनेज किया जा रहा है? एक तो हमने देखा कि भाई बहुत लंबे समय तक जो tribals हैं ना उनको उनके राइट्स नहीं मिल रहे थे। इंडिपेंडेंट हमारी जो India की गवर्नमेंट थी उसने भी वो जो प्रैक्टिस थी ब्रिटिशर्स की उसको कंटिन्यू रखा, ठीक है। लेकिन कुछ न्यू डेवलपमेंट्स हो रहे थे फॉरेस्ट्री में। क्या, कब से? 1980s से।
गवर्नमेंट्स जो थी in Africa and Asia, in governments को ये समझ में आ गया है कि जो साइंटिफिक फॉरेस्ट Forestry है और जो policy of controlling forest communities है ये सही नहीं है। मतलब फॉरेस्ट कम्युनिटीज़ को फॉरेस्ट से दूर रखने की जो पॉलिसी है ये सही नहीं है, ये बहुत गलत है, इसके कारण बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट्स हो रहे हैं। इसकी जगह क्या करना चाहिए? कंजर्वेशन ऑफ फॉरेस्ट करना चाहिए, ठीक है। टिम्बर कलेक्ट करने से ज़्यादा इंपॉर्टेंट गोल क्या होना चाहिए? Conservation of forest. ये चीज़ गवर्नमेंट्स को समझ में आई। कब आई लेकिन? 1980s में, है ना। जब इनको ये चीज़ समझ में आई तो इनका कंजर्वेशन प्राइम ऑब्जेक्टिव हो गया, ठीक है। अब गवर्नमेंट जो है ना इस गोल को अचीव करने के लिए कुछ नई पॉलिसीज अपना रही है। वो क्या कह रही है कि यदि हमें कंजर्वेशन का टारगेट अचीव करना है तो उसके लिए लोकल लोगों को जो फॉरेस्ट के आसपास रह रहे हैं उनको कंजर्वेशन में इन्वॉल्व करना पड़ेगा। क्यों इनको ये समझ में आ गया? हमारी गवर्नमेंट ने देखा कि फ्रॉम मिजोरम टू केरला जो भी फॉरेस्ट सर्वाइव कर पाए हैं वो इसलिए सर्वाइव कर पाए क्योंकि लोकल लोगों ने उनको प्रोटेक्ट किया, है ना। ये कुछ सेक्रेड प्लेसेस मान लेते थे और उनको प्रोटेक्ट करते थे। जैसे सेक्रेड ग्रुप्स में क्या नाम दिया जाता था इन फॉरेस्ट को, कुछ लोग इनको सरन बोलते थे, कुछ देवरा कुंदू बोलते थे, कुछ कान बोलते थे, कुछ राई बोलते थे। ये कह रहे हैं कि ये पवित्र स्थान है, वो जंगल का पवित्र स्थान है, वहां पर देवताओं का वास, वास है, जंगल की आत्मा है वहां पर। और ये सब लोग जो फॉरेस्ट में रहने वाले लोग हैं, tribals हैं, ये इनको प्रोटेक्ट करते थे। इस तरीके से बहुत बड़ा फॉरेस्ट एरिया सर्वाइव कर पाया, नहीं तो जो colonial government थी ना वो कुछ भी नहीं छोड़ती। लोगों ने लड़ाई लड़ी, tribals ने लड़ाई लड़ी इन एरियाज को प्रोटेक्ट करने के लिए, ठीक है। तो कैसे करते थे ये? पेट्रोलिंग कर रहे हैं, मतलब कि वो जो, अ, एरिया है उसमें सारे जो tribals हैं वो घूमकर चेक करते थे कि कहीं कोई इनके फॉरेस्ट को नुकसान तो नहीं पहुंचा रहा। वो गवर्नमेंट पर डिपेंडेंट नहीं थे, इन्होंने ये जिम्मेदारी अपने हाथ में ले ली, ठीक है। और ये जो हाउस होल्ड हैं ये टर्न बाय टर्न गार्ड कर रहे हैं अपने फॉरेस्ट को, ठीक है। तो लोकल फॉरेस्ट कम्युनिटीज जो हैं और एनवायरमेंटलिस्ट जो हैं आज के टाइम के, वो नए तरीके सोच रहे हैं, कुछ डिफरेंट तरीके सोच रहे हैं जिससे कि फॉरेस्ट मैनेजमेंट किया जा सके, ठीक। तो ये हमारे चैप्टर यहां पर कंप्लीट होता है। इन सारे कोर्सेज के डिटेल्ड वीडियोस के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए और ये हमारा वीडियो आपको कैसा लगा इसे हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। Thank you very much.